हेलो जी, कैसे हो सारे? This is Love Babbar and welcome to the channel code help. हम पहुंच चुके हैं हमारे लेक्चर नंबर 69 पर। टॉपिक का नाम है Binary Search Tree. इससे पहले हमने बाइनरी ट्री खत्म कर लिया है और Binary Trees के बहुत सारे क्वेश्चन, 20 से ज़्यादा क्वेश्चन हमने सॉल्व किए हैं, शायद ज़्यादा ही कर दिए होंगे, 30 कर दिए होंगे, क्या पता, ठीक है, आपको पता होगा, आप रेगुलर फॉलो कर रहे हैं। अब पहुंच चुके हैं Binary Search Tree के ऊपर। पहले पूरे बेसिक बेसिक कैसे होता है, क्या होता है, क्रिएट कैसे करते हैं, डिलीट कैसे करते हैं, सब कुछ समझते हैं, क्वेश्चन भी करेंगे और बड़ा मजा आने वाला है। Binary Search Tree को इस प्रकार से बढ़ा दिया जाएगा, जिंदगी में दोबारा कभी ट्री रिवाइज करने की नीड भी नहीं पड़ेगी आपको, ठीक है। बहुत प्यारा टॉपिक है, मजा आने वाला, स्टार्ट करते हैं। तो binary search tree, binary search tree, ठीक है। बाइनरी सर्च तो भैया सुना वो लग रहा है, जिसको नहीं याद आ रहा एक बार समझा देता हूँ। तो हमने क्या बोला था, बाइनरी सर्च नामक एक प्रक्रिया होती है, ठीक है। तो बाइनरी सर्च आपको एक बार समझाते हैं क्या चीज़ थी। हमने बोला था अगर आपके पास एक सॉर्टेड एरे हो, याद रखना सॉर्टेड, ये आपका इंडेक्स है जी। तो हमने बोला कि हमारे पास एक सॉर्टेड एरे है, इसमें लेट्स से आप two four six eight twelve seventeen twenty one forty two, इस प्रकार से सॉर्टेड एरे है, इसका नाम है ए आर आर। अगर मुझे इसमें बाइनरी सर्च लगानी है तो मैं क्या करता था, मैं मिड निकालता था यार। मुझे मिड निकाल के क्या पता लग रहा है कि इसके इसमें मिड जो होगा ये होगा, ठीक है। लेट्स से मुझे यहाँ पे ट्वेंटी वन सर्च करना है, ठीक है। तो मैं क्या करता था, मैं मिड वाले एलिमेंट को देखता था कि यार मिड क्या है, एट है, ओहो हो एट तो है, सिक्स ट्वेंटी वन से लेस देन है। इसका मतलब क्या है, अगर eight less than twenty one है यानी मिड वाला एलिमेंट लेस देन ट्वेंटी वन है, इसका मतलब मुझे लेफ्ट वाले पार्ट को नेग्लेक्ट करना है और राइट वाले पार्ट में सर्च करना है। तो अब मेरे पास जो एरे है जिसमें सर्च लगानी है वो कौन सा है, ट्वेल्व सेवनटीन ट्वेंटी वन forty two. अच्छे से बनाते हैं। तो अब मेरे पास वो एरे क्या है जहाँ मुझे सर्च करना है, तो मेरे पास ये चार एलिमेंट हैं, एक दो तीन चार। तो मैंने क्या बोला, इसके अंदर क्या पड़ा हुआ है, twelve seventeen twenty one forty two. Index की अगर बात करें तो ये फोर, ये है फाइव, ये सिक्स, ये सेवन। मिड आएगा four plus seven by two that is five, यानी मिड आ गया आपका यहाँ पर, मिड आ गया आपका यहाँ पर। हमने सेवनटीन को कंपेयर किया ट्वेंटी वन से, सेवनटीन लेस देन ट्वेंटी वन है, इसका मतलब है लेफ्ट पार्ट को नेग्लेक्ट कर दूंगा और राइट पार्ट पे फोकस करूंगा। तो राइट पार्ट नीचे लिख लिख दिया दोबारा। इसके अंदर दो एलिमेंट, एक तो ट्वेंटी वन और एक फोर्टी टू, इसका इंडेक्स है सिक्स, इसका सेवन, मिड एलिमेंट जो है वो यहाँ पे आ रहा है, ठीक है। तो हमने बोला है इसको कंपेयर करते हैं, twenty one is equal to equal to twenty one आ गया, ओहो हो ठीक है। बाइनरी सर्च के द्वारा हमने फाइंड कर लिया कि भाई ट्वेंटी वन इस एरे के अंदर प्रेजेंट है। इसकी खासियत क्या थी बाइनरी सर्च की? इसकी खासियत ये थी कि यहाँ पर मेरी सर्च करने की कॉम्प्लेक्सिटी जो थी वो थी ओ ऑफ लॉग एन। आप लॉग एन टाइम कॉम्प्लेक्सिटी के अंदर सर्च कर पा रहे थे। और एक केस जहाँ पे आप लीनियर सर्च लगाते थे, पहले ये देखूंगा, फिर ये देखूंगा, फिर यहाँ जाऊंगा, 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 फिर जाऊंगा, इसके टाइम कॉम्प्लेक्सिटी क्या थी लीनियर सर्च की, ओ ऑफ एन थी। तो आपका फायदा क्या था कि आप कम टाइम में अपने एलिमेंट को सर्च कर पा रहे हो। बस एक कंस्ट्रेंट था कि भाई आपका एरे जो है वो सॉर्टेड होना चाहिए, ठीक है, एरे आपका सॉर्टेड होना चाहिए। तो ये बाइनरी सर्च के बारे में कुछ कुछ।
Thanks to them. Coding Ninjas क्या है? It is one of the largest coding education platform जहां पर आप बहुत प्रकार के कोर्सेज दे सकते हैं। अगर आप इंटरेस्टेड हैं पेड कोर्सेज के अंदर, आप चाहते हैं डेवलपमेंट कर लूँ यार, मशीन लर्निंग कर लूँ, एंड्रॉइड कर लूँ, वेब डेवलपमेंट कर लूँ, सिस्टम डिजाइन कर लूँ, कोर सब्जेक्ट OS DBMS वगैरह पढ़ लूँ मैं यार, DSA कर लूँ, जावा पाइथन किसी भी लैंग्वेज के अंदर, तो आप यहाँ से वो पेड कोर्सेज ले पाएंगे। सबसे प्यारी चीज़ जो लोग तारीफ करते हैं Coding Ninjas की वो ये कि यहाँ पर one on one doubt resolving support available है। अगर आपको कोई भी डाउट है तो एक से दो घंटे में रिजॉल्व कर दिया जाएगा। कोर्सेज जो बनाए जाते हैं बहुत वेल स्ट्रक्चर्ड वे में बनाए जाते हैं कि अगर आप मेहनत डालेंगे तो आपको रिजल्ट डेफिनेटली मिलने वाला है। कोर्स बनाने वाले बंदे ऑलरेडी बड़ी बड़ी कंपनियां फोड़ चुके हैं, तो उसके आपको टेंशन लेने की नीड नहीं है। लैंग्वेज की अगर बात करें, हिंदी इंग्लिश दोनों में अवेलेबल है। क्वेश्चन सॉल्व करते टाइम आपको हिंट वीडियोस मिल जाएंगी। तो अगर आपको कोई भी पेड कोर्स खरीदना है तो अब आप समझदार हैं, आपके पास ये लिंक डिस्क्रिप्शन में पड़ा हुआ है, इस पर क्लिक करके आप ले सकते हैं और ट्वेंटी परसेंट डिस्काउंट जो कि मैक्सिमम है वो आपको मिल जाएगा। धन्यवाद।
Binary सर्च के बारे में कुछ कुछ। अब Binary Search Tree क्या होता है? सेम यार, आपको बाइनरी ट्री समझ आ गया था भाई कि यार या तो जीरो चाइल्ड होंगे या वन चाइल्ड होगा या टू टू चाइल्ड होंगे, ये बाइनरी ट्री होता था। तो Binary Search Tree क्या होगी? इसी प्रकार की प्रक्रिया पर बेस्ड एक ट्री। क्या मतलब है कि एक आपकी यार रूट नोड हो गई, ये मेरी रूट नोड हो गई, इस रूट नोड के लेफ्ट साइड में जो भी होगा, जो भी नोड्स होंगी, जो भी नोड्स होंगी वो हमेशा उनका डेटा जो है वो लेस देन आपका रूट नोड होगा, ठीक है। तो जो जो भी आपका नोड है, जो भी आपकी रूट नोड है, उसके लेफ्ट सब ट्री के अंदर जितनी भी नोड्स होंगी वो सारी छोटी होंगी, और उसके राइट सब ट्री में जितनी भी नोड्स होंगी वो सारी की सारी बड़ी होंगी। ये बात समझ में आ रही है? ये बात समझ में आ रही है? तो हमने बेसिकली क्या बोला, रूट का डेटा यहाँ पे छोटा हो जाएगा और जो यहाँ पे नोड्स का डेटा है वो बड़ा हो जाएगा। तो बेसिकली मैं क्या कहना चाह रहा हूँ, इस प्रकार का मैं कुछ कहना चाह रहा हूँ कि अगर ये एक ट्री होता है, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, इस प्रकार, तो इसको फटाफट बनाते हैं ताकि आपको मैं और क्लैरिटी दे पाऊँ मैं किस प्रकार समझाने की कोशिश कर रहा हूँ आपको, ठीक है। बहुत दिनों बाद आए यार, ब्रेक लिया हुआ था दस दिन का, अच्छे से शांति, दिमाग की शांति करा के आए बिल्कुल, ठीक है। तो यहाँ मैंने बोला कि यहाँ पे टेन पड़ा हुआ है नोड पे, इस नोड पे टेन पड़ा हुआ है, तो इसका लेफ्ट पार्ट जो भी होगा उसमें जितना भी डेटा होगा हमेशा टेन से कम होने वाला है, ये गारंटी है। और ये जो प्रॉपर्टी है ये हर नोड पे अप्लाई करती है कि फॉर एवरी नोड हर बार लेफ्ट सब ट्री में डेटा और उस रूट नोड से छोटा होगा और हर बार राइट सब ट्री में डेटा उस रूट नोड से बड़ा होगा। तो मैंने बोला यहाँ पे अगर टेन है तो इस सब ट्री के अंदर जो डेटा है वो टेन से तो छोटा ही होगा। तो मैंने बोला लेट्स से यहाँ पे सेवन पड़ा है, तो सेवन का लेफ्ट वाला जो होगा वो सेवन छोटा हो सकता है, तो ये फाइव है। और ये सेवन का जो राइट सब ट्री है, यानी ये सेवन का राइट सब ट्री, इसमें जो भी डेटा होगा सेवन से बड़ा होना चाहिए, तो मैंने बोल दिया नाइन है, ठीक है। तो इसको फटाफट साफ सुथरा बनाते हैं। तो हमने इसको फटाफट साफ सुथरा बना दिया कि ये हो गया टेन, ये हो गया सेवन, ये हो गया फाइव और ये हो गया नाइन। अब जो टेन है उसका राइट पार्ट के अंदर जो भी डेटा होगा हमेशा टेन से बड़ा होने वाला है, ठीक है। तो यहाँ पे मैं क्या डाल सकता हूँ, मैंने बोला यहाँ पे लेट से फिफ्टीन डाल दिया, ठीक है। फिफ्टीन के लेफ्ट में चलो कुछ पड़ा ही नहीं हुआ तो नल है। राइट में क्या होगा, फिफ्टीन के राइट में हमेशा डेटा बड़ा होना चाहिए, तो फिफ्टीन से बड़ा डलेगा सेवनटीन, ठीक है। फिर सेवनटीन के लेफ्ट में क्या होगा, जो भी होगा सेवनटीन से छोटा होना चाहिए, ठीक है। तो मैंने छोटा क्या भाई सिक्सटीन आ गया। फिर हमने क्या बोला, सेवनटीन के राइट में क्या होगा, सेवनटीन से बड़ी चीज़ होनी चाहिए, ठीक है, तो यहाँ नाइनटीन आ गया। तो अगर ध्यान से देखो, मैंने आपको क्या बोला था, टेन के लेफ्ट में हर चीज़ छोटी होनी चाहिए, तो फाइव सेवन नाइन तीनों के तीनों नोड्स टेन से छोटी है। उसी प्रकार सेवन के केस में लेफ्ट में फाइव है, छोटा है। सेवन के केस में राइट में नाइन है, बड़ा है, बहुत बढ़िया। टेन के केस में राइट सब ट्री में सब कुछ बड़ा होना चाहिए, तो फिफ्टीन सेवनटीन सिक्सटीन नाइनटीन चारों बड़े हैं। फिफ्टीन के केस में राइट सब ट्री में सब कुछ बड़ा होना चाहिए, सेवनटीन सिक्सटीन नाइनटीन सब कुछ बड़ा है। सेवनटीन के केस में लेफ्ट में छोटा होना चाहिए, ठीक है, सिक्सटीन छोटा है। सेवनटीन के केस में राइट में बड़ा होना चाहिए, ठीक है, नाइनटीन है। तो इस प्रकार हमने क्या बोला, एक ऐसा ट्री जहां पर ये प्रॉपर्टी आप सेटिस्फाई करा पा रहे हो। क्या प्रॉपर्टी? कि for every node, for every node, her node के लिए, हर नोड के लिए उसका जो भी लेफ्ट पार्ट होगा उसमें जितने भी नोड का डेटा है, जो भी नोड उसके अंदर पड़ी हुई है, वो नोड का डेटा हमेशा छोटा होगा आपके रूट के डेटा से। ये बात समझ में आ रही है? रूट का डेटा मतलब, मतलब कि जो भी आपका ये नोड है इसके अंदर डेटा पड़ा हुआ है। ये बात समझ में आई? उसी प्रकार मैंने सेम चीज बोली कि हर नोड के राइट सब ट्री के अंदर जो भी नोड्स हैं उनके अंदर जो भी डेटा पड़ा हुआ है वो डेटा हमेशा बड़ा होगा रूट के डेटा से। ये बात समझ में आ गई? बहुत बढ़िया। नहीं समझ में आई कोई बात नहीं, आपको थोड़ा सा यहाँ पे एक डायग्राम दिखाते हैं और इसके द्वारा आपको पता चल जाएगा। यहाँ पे ध्यान से देखो, ये आपके सामने एक ट्री है यार, देखो रूट नोड है वन, तो लेफ्ट पार्ट में सब कुछ क्या होना चाहिए, छोटा होना चाहिए। पर लेफ्ट पार्ट में हमें क्या दिख रहा है, यहाँ तो टू पड़ा हुआ है, यानी कि BST है ही नहीं है। समझ में आ गई चीज़, यानी कि BST है ही नहीं है। ठीक है, ये बात हमें समझ में आ गई। आ, और कोई एग्जाम्पल है मेरे पास यहाँ पे, मैं यहाँ पे एक बार सर्च कर लेता हूँ BST एग्जाम्पल्स। तो यहाँ पे हम देख सकते हैं यार, ये मेरे पास एक एग्जाम्पल दिख रहा है, एट है, एट के लेफ्ट पार्ट में क्या है, three one six seven four, सारे छोटे हैं। थ्री है, थ्री के लेफ्ट पार्ट में क्या है, सिर्फ वन है, छोटा है। थ्री के राइट पार्ट में सब बड़ा होना चाहिए, सिक्स फोर सेवन सब बड़ा है। सिक्स के लेफ्ट पार्ट में सब कुछ छोटा होना चाहिए, फोर छोटा है। सिक्स के राइट पार्ट में सब बड़ा होना चाहिए, सेवन बड़ा है। वैसे एट के राइट पार्ट में सब बड़ा होना चाहिए, टेन फोर्टीन थर्टीन सब बड़ा है। टेन के राइट पार्ट में सब बड़ा होना चाहिए, फोर्टीन और थर्टीन बड़ा है। फोर्टीन के लेफ्ट पार्ट में सब छोटा होना चाहिए, ठीक है, छोटा है। लॉजिक समझ पा रहे हो? बेसिकली मैं आपको यही बताना चाह रहा हूँ कि हर नोड के लिए आपके लेफ्ट सब ट्री के अंदर हमेशा जो भी वैल्यूज प्रेजेंट होगी वो आपकी रूट नोड से छोटी होंगी और राइट सब ट्री में जो वैल्यूज होंगी हमेशा वो रूट नोड से बड़ी होंगी। ये बात समझ में आ रही है? बहुत बढ़िया। कुछ एग्जाम्पल्स आपके सामने यहाँ पर पड़े हुए हैं, इनको देख के आप समझ सकते हैं मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। ये बात समझ में आ गई आपको? बहुत बढ़िया। तो फटाफट अगर मैं आपको क्रिएट करने के लिए बोलूँ, लेट्स से मेरे पास एक स्ट्रीम ऑफ नंबर्स आ रही है, मेरे को किसी ने बोला कि आपके पास नंबर आया टेन आया, फिर एट आया, फिर ट्वेंटी वन आया, फिर सेवन आ गया, फिर ट्वेंटी सिक्स ट्वेंटी सेवन आ गया लेट से, फिर लेट से फाइव आ गया, फोर आ गया, थ्री आ गया। इस केस में क्या BST बनेगा? मैंने कहा ठीक है, अगर इस प्रकार एक स्ट्रीम मेरे पास आ रही है तो बना देता ना एक बार BST. सबसे पहले टेन आया तो मैंने एक नोड बना दी टेन नाम की। चलो अभी सबसे पहली नोड आई है, इसका नाम मैंने रूट नोड रख दिया। फिर मेरे पास एट आया, एट जो है वो टेन से छोटा है, यानी लेफ्ट साइड में जाएगा, तो यहाँ पे आपने एक नोड लगा दी लेफ्ट में, एट छोटा था। फिर क्या आया ट्वेंटी वन, ट्वेंटी वन जो है वो टेन से बड़ा है, तो यानी वो राइट पार्ट में जाएगा, ट्वेंटी वन आ गया, बहुत बढ़िया। फिर आया सेवन, सेवन टेन से छोटा है, ठीक है, लेफ्ट पार्ट में जाएगा। फिर सेवन एट से भी छोटा है, इसके भी लेफ्ट पार्ट में जाएगा।
फिर आया ट्वेंटी सेवन, ट्वेंटी सेवन को हमने टेन से कंपेयर किया, बड़ा है, राइट पार्ट में जाएंगे। फिर ट्वेंटी वन से कंपेयर किया, राइट पार्ट में जाएंगे, बड़ा है ना, इसलिए आपने ट्वेंटी सेवन लगा दिया। फिर आया फाइव, फाइव जो है टेन से कंपेयर किया, छोटा है, एट से कंपेयर किया, छोटा है, सेवन से कंपेयर किया, छोटा है, तो लेफ्ट पार्ट में लगा दिया। वैसे ही फोर आया, टेन से कंपेयर किया, छोटा है, जब छोटा हो तो कहाँ जाता हूँ, लेफ्ट पार्ट में जाता हूँ। एट से कंपेयर किया, छोटा है फोर, फिर लेफ्ट पार्ट में जाता हूँ। फिर सेवन से कंपेयर किया, छोटा है, फिर लेफ्ट पार्ट में जाता हूँ। फिर फाइव से कंपेयर किया, छोटा है, फिर लेफ्ट पार्ट में जाता हूँ, और यहाँ मैंने इसको लगा दिया। इसी प्रकार यहाँ पे थ्री भी लग जाएगा। तो इस प्रकार आपका BST बन जाएगा इस डेटा के लिए। लॉजिक समझ में आ रहा है? लॉजिक क्या कहता है, अप्रोच क्या कहती है मेरी? मेरी एल्गो इस प्रकार की बन गई, जैसे मेरे पास कोई नंबर आया, मेरे पास कोई नंबर एन आया, मैंने उस नंबर को कंपेयर कर लिया रूट के डेटा से, मैंने उस नंबर को कंपेयर कर लिया रूट के डेटा से, ठीक है। दो केस होंगे, पहला कि वो नंबर जो है वो बड़ा है रूट के डेटा से, अगर वो नंबर बड़ा है रूट के डेटा से तो यानी उसको राइट पार्ट में जाना है, और अगर वो नंबर जो है वो छोटा है रूट के डेटा से तो यानी उसको लेफ्ट पार्ट में डालना है। बाकी रिकर्जन महाराज सब कुछ कर देंगे, हमें सिर्फ इतना लॉजिक पता होना चाहिए था, बहुत है, ठीक है। भैया कैसे करना है समझ में नहीं आया, मैंने कहा कोड करता हूँ सब समझ में आ जाएगा। तो हमने क्लास बना दी फटाफट, इसका नाम रख दिया नोड, क्लास नोड। और हमें एक ट्री की नोड में क्या क्या चाहिए होता है, एक तो डेटा, एक लेफ्ट पॉइंटर, एक राइट पॉइंटर। तो मैंने क्या बोला, मैंने बोला पब्लिक, और मैंने बोल दिया जी यहाँ पे क्या डेटा पड़ा हुआ है, यहाँ पड़ा है मेरे पास एक तो डेटा पड़ा है, ठीक है, और मैंने बोला एक लेफ्ट पॉइंटर पड़ा है, एक राइट पॉइंटर पड़ा है, ठीक है। इस प्रकार ये चीज़ें पड़ी हैं। एक कंस्ट्रक्टर बना देता हूँ फटाफट, ठीक है, इसको थोड़ा सा अच्छे से बना देते हैं। यहाँ पे कंस्ट्रक्टर बना देता हूँ, मैंने बोला नोड, यहाँ पे एक डेटा आ गया, मैंने बोला बहुत सिंपल है, दिस का data is equal to D और दिस का left is equals to null और दिस का right is equals to null, ठीक है। तो एक कंस्ट्रक्टर बना दिया मैंने, बहुत बढ़िया। ब्रैकेट गलत लगा दिए, ठीक कर देते हैं, ठीक है। अब मैंने क्या बोला कि चलो फटाफट एक नोड बना दो, फटाफट एक नोड बना दो, ठीक है। हमने बोला एक नोड स्टार रूट, स्टार्टिंग में ये नल है। हमने बोला एक फंक्शन बनाओ टेक इनपुट नाम का, हमने बनाया एक फंक्शन टेक इनपुट नाम का, जो कि इनपुट लेगा और ट्री बिल्ड करेगा। यहाँ पे मैंने बोला C out enter data to create B S T. उसी प्रकार मैंने फंक्शन बना दिया फटाफट टेक इनपुट। यहाँ पे मैंने सिंपल बोल दिया कि ब्रो, यहाँ मैंने बोल दिया कि यार आपने क्या करना है, एक डेटा वेरिएबल बना दिया, इसको आप इनपुट कराते जा रहे हो।
सी इन डेटा, ठीक है। और जब तक आप माइनस वन नहीं डालोगे मैं इनपुट लेता रहूँगा, जब तक आप माइनस वन नहीं डालोगे तब तक मैं इनपुट लेता रहूँगा। While data is not equal to minus one, हम क्या करेंगे, आ, हम बोलेंगे इस डेटा को इन BST में डालते रहो, इंसर्ट इनटू BST, इस प्रकार। तो BST में क्या डालना है, रूट में डालना है आपको, क्या डालना है रूट में, रूट में आपको डेटा डालना है। ये बात समझ में आ रही है। और यहाँ पे आप हर बार एक डेटा लेते रहोगे, ठीक है। इतना आपने कर दिया, डन है। यहाँ मैंने पास कर दिया आपका, लेट से रूट पास कर दिया, node star and root by reference, और यहाँ मैंने रूट पास कर दिया। बहुत बढ़िया। अब मैंने क्या बोला, ये इंसर्ट इनटू BST वाला फंक्शन बनाना पड़ेगा। चलो मैंने बोला वॉइड इंसर्ट इनटू BST, क्या है इसके अंदर, इसके अंदर एक तो मेरी नोड स्टार आई है, नोड स्टार एंड रूट, और मेरा डेटा आया। समझ में आ गई। अब मुझे BST में इंसर्ट कैसे करना है, मैंने बोला सिंपल है ना दोस्त, सिंपल है। मैंने क्या बोला था, अगर आपका जो डेटा पुट करना है वो रूट के डेटा से बड़ा है तो राइट पार्ट में डालना, अगर छोटा है तो लेफ्ट पार्ट में डालना। और एक तो मेरा बेस केस होगा, रिकर्जन लगाने वाला हूँ ना मैं, बेस केस होगा। बेस केस क्या होगा कि अगर आपकी जो रूट नोड है जो आपने यहाँ पास किया वो नल है मान लो, अगर वो नल है तो क्या करूँगा, तो क्रिएट करो ना, एक नोड क्रिएट करो, root is equals to new node, ये आपने न्यू नोड क्रिएट कर ली और ये आपने रिटर्न कर दी रूट, डन है। क्या केस था यहाँ पे, यहाँ पे ये केस था कि स्टार्टिंग में जो रूट थी ना वो आपकी नल के इक्वल थी, यानी कोई ट्री था ही नहीं। तो मैंने क्या किया, नल के इक्वल है, पहला डेटा आया दस आया, ठीक है, तो मैंने क्या किया एक नोड बना दो, उसमें दस डाल दो, उसको रूट बोल देना, सिंपल। इतना कर दिया, इतना करके उसको वापस भेज दिया, खत्म। ये चीज़ की है, तो ये बेस केस था हमारा, ठीक है। तो इस प्रकार हमने इसको कर दिया है, रिटर्न नहीं कर सकते हैं हम रूट को क्योंकि हमने वॉइड टाइप का फंक्शन बनाया है। बढ़िया, ठीक है। तो यहाँ पर एरर आ रहा है, तो यहाँ पे इश्यू इस प्रकार है कि ये कह रहा है कि आपको इंसर्ट कुछ नहीं करने हैं और पर आ, ऐसी बातें कर रहे हैं, तो नोड स्टार हमने रिटर्न कर दिया इसको, फिर बाय रेफरेंस भेजने की जरूरत ही नहीं है। यहाँ हमने इसको लिख दिया रूट, डन है। तो इस प्रकार हमने इंसर्ट कर लिया। अब मैंने क्या बोला कि जो भी मेरा डेटा है, इफ जो मेरा डेटा है वो बड़ा है, किससे बड़ा है, रूट के डेटा से। अगर जो भी मैं पास कर रहा हूँ, जो मैं इंसर्ट करना चाहता हूँ वो रूट के डेटा से बड़ा है, तो इसका मतलब क्या है, राइट पार्ट में जाना है, राइट पार्ट में इंसर्ट करना है, ठीक है, राइट पार्ट में इंसर्ट करना है। इसका क्या मतलब हुआ, तो इसका मतलब सिंपल हुआ कि रूट का right is equals to insert into B S T, और यहाँ पे मैं इंसर्ट करना चाहता हूँ राइट सब ट्री के अंदर, किसको, इस डेटा को, खत्म। एल्स केस क्या हुआ, एल्स केस क्या हुआ कि यार लेफ्ट पार्ट में इंसर्ट करना है, ठीक है, यहाँ मैंने क्या बोला, रूट का जो लेफ्ट है ना यार, उसमें इंसर्ट करना चाहता हूँ मैं, इंसर्ट इनटू BST, ठीक है। तो मैंने इसमें इंसर्ट कर दिया और मैंने अपना रूट रिटर्न कर दिया बाद में, खत्म। ध्यान समझे क्वेश्चन इसको कोड को दोबारा। तो मैंने बेसिकली क्या बोला कि पहला केस तो हुआ जब आपका स्टार्टिंग में रूट नल पड़ा हुआ था, आपकी पहली वैल्यू आई थी टेन आया था स्टार्टिंग के अंदर, तो आपने क्या किया था, इस टेन के लिए आपने एक नोड बनाई थी ना ऐसे करके, और उसको आपने रूट बोल दिया था, तो वो मेरा बेस केस हो गया कि जब रूट नल थी तो नोड बना दिया आपने और उसको रिटर्न करा दिया, डन है। फिर मैंने क्या बोला, जो भी मेरा डेटा आता है उसको मैं कंपेयर कराते रहता हूँ, है ना। अगर तो वो डेटा छोटा है तो लेफ्ट पार्ट में आ जाऊंगा, अगर वो बड़ा है तो राइट पार्ट में आ जाऊंगा। तो वही है, अगर वो डेटा बड़ा है तो राइट पार्ट में इंसर्ट कर दिया, छोटा है तो लेफ्ट पार्ट में इंसर्ट कर दिया, डन। इस प्रकार मैंने Insertion का कोड लिख लिया, ठीक है। तो एक बार फटाफट इसको चला के देखते हैं चीज़ें चल भी रही हैं कि नहीं। मैंने इसको रन कर दिया, कहता है कि insert enter data to create BST। मैंने बोला कि ten space five space twenty one space minus one, हो गया, डन, हो गया क्रिएट। बट हमें तो दिख नहीं रहा ना, तो उसके लिए हमको यहाँ पे ट्रैवर्सल करना पड़ेगा। तो कुछ कोड ऑलरेडी हम पहले लिख चुके थे Binary Tree जब हम पढ़ने बैठे थे, हमने Level Order Traversal के बारे में सीखा था ना वहाँ पे। तो फटाफट से अपना Level Order Traversal कोड लेके आ जाते हैं उठा के फटाफट। तो हमने क्या बोला, Level Order Traversal कैसे करते हैं, कॉपी करने दो दो बार, तो हमने Level Order Traversal कॉपी कर दिया, ठीक है, इसको हमने कॉपी कर दिया, डन है। तो मैंने यहाँ पर ये कोड को कॉपी कर दिया, पेस्ट कर दिया, डन है। अब मैंने क्या बोला कि अच्छा कहाँ पर इशू आ रहा है, उसने बोला नोड स्टार, नोड की स्पेलिंग एन बड़ा रखा हुआ हमने पुराने कोड के अंदर, चेंज कर देते हैं, कोई बात नहीं, कोई बड़ी चीज़ नहीं है। क्यू को इंपोर्ट करना पड़ेगा, इंक्लूड करना पड़ेगा, सी प्लस प्लस है, डन है, डन है, डन है, सही है। अब हमने क्या बोला, चलो प्रिंट करा दो फिर। हमने बोला Level Order Traversal, इसमें क्या पास करना है, रूट, डन है। हमने बोला इसको प्रिंट करने से पहले printing the BST, done है। इसको रन रन कर दिया एक बार। तो जो हमने बनाया था वो था ten space eight space twenty one space seven space twenty seven space five space four space three, और हमने बोला कि while data not equal to minus one तब तक चलते जाओ यहाँ पे, राइट। तो माइनस वन से हम इसको एंड कर देंगे, एंटर कर दिया। तो पहले लेवल पे है टेन, फिर है एट और ट्वेंटी वन, बिल्कुल सही, फिर है सेवन और ट्वेंटी सेवन, बिल्कुल सही, फिर है फाइव, फिर है फोर, फिर है थ्री। तो बहुत प्यारा ट्री बनाया हमने, तो ठीक है। तो आज के टाइम पे हमसे क्या पूछे BST क्रिएट करना आता है दोस्त, तुझे नंबर एक नंबर की स्ट्रीम दूंगा, आप बोलोगे हाँ आता है दोस्त, कुछ भी नहीं करना होता, सिंपल होता है। अगर रूट नल है यानी कि बेस केस, तो मैंने वो नोड बना के वापस भेज दी, अगर नहीं है तो आपने जस्ट कंपेयर कर लिया जो भी डेटा आपके पास है उसको रूट के डेटा के साथ। अगर वो डेटा जो आपने पास किया है यानी डी की मैं बात कर रहा हूँ वो बड़ा है तो राइट पार्ट में इंसर्ट करना है तो राइट पार्ट के लिए कॉल कर दी, छोटा है तो लेफ्ट पार्ट में इंसर्ट करना है तो लेफ्ट पार्ट के लिए कॉल कर दी। बहुत प्यारा, बहुत आसानी से कर लिया। भैया और भी ट्रैवर्सल तो होते थे, मैंने कहा बिल्कुल होते थे यार, इन ऑर्डर, प्री ऑर्डर और पोस्ट ऑर्डर, उनको भी यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो आप, ठीक है। फटाफट यहाँ पे कोड लेके आपके लिए आ जाता हूँ मैं।
इन ऑर्डर, प्री ऑर्डर और पोस्ट ऑर्डर। अरे कहाँ गया, कहाँ गया, ठीक है ठीक है, तो हमने कॉपी कर लिया, फटाफट यहाँ पेस्ट कर देता हूँ यार, ठीक है। तो तीन कोड हम लेके आए हैं, एक हमारा इन ऑर्डर का, फिर हमारा प्री ऑर्डर का, फिर हमारा पोस्ट ऑर्डर का, ठीक है। इनको करेक्ट कर लेते हैं, नोट जो हमने यहाँ पे बड़े एन से बना दिया है, फटाफट करेक्ट कर लिया। तो इनको हम चला के देख सकते हैं यार, चला के देख सकते हैं। हमने क्या बोला, हमने बोला सी आउट प्रिंटिंग इन ऑर्डर, यहाँ मैंने कॉल किया इन ऑर्डर वाले फंक्शन को और इसमें क्या पास कर दिया, रूट पास कर दी। इसी प्रकार मैंने बाकी चीज़ें भी कॉल कर दी। यहाँ मैंने पास कॉल कर दिया प्री ऑर्डर को और यहाँ मैंने कॉल कर दिया पोस्ट ऑर्डर को, ठीक है, पोस्ट ऑर्डर कॉल कर दिया। फटाफट इसको रन कर लेते हैं यार। इनपुट मेरा सेम रखूंगा यार, मैं इसको कॉपी कर लेता हूँ, क्लियर कर देते हैं एक बार और फिर इसको रन कर देते हैं यार। रन किया, मैंने इनपुट मांगा, मैंने दे दिया। अब आया मेरा ये इन इन ऑर्डर, ठीक है। एक बार इसको ढंग से बनाते हैं क्योंकि यहाँ पर थोड़ा सा फॉर्मेटिंग में गड़बड़ है। डन है, इसको दोबारा चला देते हैं एक बार, ठीक है। तो ये मेरा आ गया इन ऑर्डर, ये मेरा आ गया प्री ऑर्डर और ये मेरा आ गया पोस्ट ऑर्डर। पता कैसे चलेगा सही है गलत है, मैंने कहा निकाल के देख लो ना। ये रहा मेरा ट्री, दोबारा ट्री बनाया हूँ आपके लिए यहाँ पे मैं। तो मैंने बोला दस, दस के लेफ्ट में आठ है और राइट में क्या है इक्कीस है, उसके बाद क्या है यहाँ पे सात है और यहाँ सत्ताईस है, यहाँ सात है और यहाँ सत्ताईस है, ठीक है। आगे क्या है फाइव फोर और थ्री है, तो ये आ गया फाइव, ये आ गया फोर और ये आ गया थ्री, ठीक है। मैंने क्या बोला, मुझे पहले इन ऑर्डर निकालना है, मुझे पहले इन ऑर्डर, अरे भैया स्पेलिंग, इन ऑर्डर निकालना है, ठीक है। इन ऑर्डर कैसे निकलता है, इन ऑर्डर का मतलब क्या होता था, एल एन आर, एल मतलब होता था लेफ्ट, एन मतलब होता था रूट और आर मतलब होता था राइट, ठीक है। तो मैंने स्टार्ट किया यहाँ से, पहले मैं कहाँ पहुंचा, अच्छा टेन पे हो, लेफ्ट में जाना है, उसने बोला एल एन आर लेफ्ट में जाओ, मैं लेफ्ट में चला गया। फिर यहाँ आया एल एन आर, उसने बोला लेफ्ट में जाओ, मैं लेफ्ट में आ गया। फिर यहाँ पे आया एल एन आर, उसने बोला लेफ्ट में जाओ, मैं लेफ्ट में आ गया। फिर यहाँ पे आया एल एन आर, फिर लेफ्ट में बोला मैं, फिर लेफ्ट में आ गया। फिर यहाँ पे एल एन आर, फिर लेफ्ट में आया, फिर लेफ्ट में आ गया। फिर यहाँ पे एल एन आर, उसने बोला लेफ्ट में जाओ, मैं फिर लेफ्ट में आ गया, पर यहाँ तो नल है, तो यहाँ से मुझे वापस जाना पड़ेगा, यहाँ से वापस आ गया। जब वापस आया तो उसने बोला एन, एन मतलब रूट नोड, यानी कि भैया इसको प्रिंट करो, तो थ्री आना चाहिए पहले, ठीक है। फिर मैंने बोला आर यानी राइट में जाओ, राइट में गए, नल है, वापस आ गए, बहुत बढ़िया। फिर यहाँ से ये कॉल वापस आई, उसने बोला एन, एन का मतलब रूट, यानी आपने ये प्रिंट कर दिया, फोर आ गया।
फिर उसने बोला आर, यानी आप आर में गए, कुछ भी नहीं है, नल है, वापस आ गए। फिर आप यहाँ से वापस गए, उसने बोला एन, यानी आपने फाइव प्रिंट कर दिया। तो उसने बोला आर, राइट में गए, नल है, कोई नहीं, वापस आ गए। फिर आप यहाँ से वापस गए, उसने बोला एन, आपने सेवन प्रिंट कर दिया, ठीक है। उसने बोला आर, आप राइट में गए, वापस आ गए, नल था इसलिए आपने वापस यहाँ से वापस आए, तो उसने बोला एन, आपने एट प्रिंट कर दिया, बहुत बढ़िया। फिर आप राइट की कॉल में गए और वहाँ से वापस आए, फिर यहाँ से वापस गए, उसने बोला एन, आपने टेन प्रिंट कर दिया, बहुत बढ़िया। फिर उसने बोला राइट में जाओ, आप राइट में गए, यहाँ पे आया एल एन आर, उसने बोला लेफ्ट में जाओ, लेफ्ट में गए, नल था, वापस आ गए, उसने बोला एन, एन मतलब ट्वेंटी वन प्रिंट कर दो, तो ट्वेंटी वन प्रिंट हो गया। उसने बोला आर, राइट में जाओ, राइट में गए, उसने बोला एल एन आर, लेफ्ट में जाओ, लेफ्ट में गए, नल था, वापस आ गए, नोड एन पे थे, नोड प्रिंट कर दी ट्वेंटी सेवन। फिर उसने बोला राइट में जाओ, राइट में गए, नल था, वापस आ गए, फिर यहाँ से वापस आ गए, फिर यहाँ से वापस आ गए, फिर यहाँ से वापस चले गए। इस प्रकार आपको रिकर्सिव कॉल पूरी की पूरी गई होगी, रिकर्सिव ट्री इस प्रकार बना होगा। आउटपुट क्या रहा, three four five seven eight ten twenty one twenty seven, check कर लो, three four five seven eight ten twenty one twenty seven. तो इस प्रकार आपने इन ऑर्डर सही निकाल दिया है। प्री ऑर्डर और पोस्ट ऑर्डर सही है या नहीं, आप एक बार खुद ड्राई रन करेंगे और पता लगाएंगे कि हाँ सही चल भी रहा है कि नहीं चल रहा है। पर ठीक है, आपको ड्राई रन अच्छे से आ चुका होगा। मैं आज भी आपको इतने दिनों बाद वही बिल्कुल ड्राई रन करके दिखा रहा हूँ डेप्थ में, बच्चों की तरह बिल्कुल कि इसको भी नहीं आता वो दोबारा समझाता हूँ, नहीं आता दोबारा समझाता हूँ, ताकि क्लैरिटी आपको ज़्यादा अच्छे से मिल जाए। तो इस प्रकार आपने ट्रैवर्सल भी देख लिया। तो पहले से मैं आता था, बस हमने लगा के देख लिया सही चल रहा है कि नहीं चल रहा, सही ट्री बनाया है कि नहीं बनाया है। तो आज के टाइम पे कोई मुझे बोले कि दोस्त BST में Insertion करके दिखा दे, तो मैं क्या बोलूंगा, दोस्त मजाक है, मजाक प्लस प्लस। तो अगर आपको Insertion आ गया तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में आके क्या लिखेंगे, Insertion प्लस प्लस, समझ आ गया भैया, डन है। तो इतना काम अभी करेंगे आप, ठीक है। Insertion की कॉम्प्लेक्सिटी क्या होती है भैया ये तो बता दो। मैंने कहा वाओ, अब आया मजा। अब ध्यान से देखो, इस ट्री के अंदर लेट से मैंने बोला कि मुझे सिक्स इंसर्ट करना है, तो सिक्स जो है वो टेन से छोटा है, तो मुझे क्या पता लगा लेफ्ट पार्ट में जाना है, तो मैं टेन से उठ के जो है यहाँ पर आ, लेफ्ट पार्ट में आ गया, डन है। फिर क्या हुआ, फिर मैंने कंपेयर किया एट के साथ कि सिक्स जो है वो तो एट से छोटा है, तो इसका मतलब फिर से लेफ्ट पार्ट में जाना है। तो मैंने क्या किया, मैं यहाँ से उठ के भी लेफ्ट पार्ट में आ गया, राइट। तो बेसिकली मैं यहाँ से उठ के लेफ्ट पार्ट में आ गया। अब मैंने क्या बोला, सेवन आ गया, तो मैंने सिक्स को सेवन से कंपेयर किया, यार ये भी छोटा आ रहा है, यानी फिर से लेफ्ट पार्ट में जाना पड़ेगा, राइट। तो आप सेवन के भी लेफ्ट पार्ट में चले गए, आप सेवन के लेफ्ट पार्ट में चले गए, ये बात समझ में आ गई। अब आया फाइव, तो फाइव कंपेयर कर लेते हैं हमने, सिक्स जो है फाइव से तो बड़ा है, यानी ये मुझे राइट पार्ट में जाना है, है ना। तो मैंने क्या बोला, चलो राइट पार्ट में चलते हैं। अब मैंने क्या किया, फाइव के राइट पार्ट में आ गया, यहाँ तो नल पड़ा हुआ है, यहाँ तो ये नल पड़ा हुआ है, और नल के केस में बेस केस रीच हो गया। जब बेस केस रीच होता है तो क्या होता है, आप एक नोड बनाते हो और उसको रिटर्न करते हो, एक नोड क्रिएट की और रिटर्न कर दी। तो आपने एक नोड बनाई जिसके अंदर सिक्स डाला और उसको आपने यहाँ लगा दिया। चलो तो अगर आप ध्यान से देखो, आप सेम वही चीज़ कर रहे हो जो बाइनरी सर्च में हुआ करती थी। आप एक पार्ट को नेग्लेक्ट करते थे, राइट? आपने बोला था कि यार ये तो लेफ्ट पार्ट नेग्लेक्ट कर देता हूँ, राइट पार्ट में चला जाता हूँ, यार ये तो ऊपर भी लेफ्ट पार्ट नेग्लेक्ट कर देता हूँ, राइट पार्ट में चला जाता हूँ। यहाँ पे भी आप सेम चीज़ कर रहे हो। जब आप कंपेयर करते हो ना, सिक्स को टेन से कंपेयर किया तो आपको क्या पता लगा कि लेफ्ट पार्ट में जाना है, यानी राइट पार्ट नेग्लेक्ट कर दिया। उसी प्रकार यहाँ से कंपेयर किया, लेफ्ट पार्ट में जाना है, यानी राइट पार्ट नेग्लेक्ट कर दिया। समझ में आई ये चीज़? तो उसी प्रकार आपके Insertion की कॉम्प्लेक्सिटी यहाँ पर BST के केस में ओ ऑफ लॉग एन हो जाती है। तो आपसे कोई पूछे इंटरव्यूअर कि बेटा बताओ Insertion कॉम्प्लेक्सिटी क्या होती है Binary Search Tree के अंदर, तो आप बोलेंगे ये आपकी लॉग एन होती है। क्यों होती है जी? बाइनरी सर्च में आपको पता है लॉग एन कैसे निकाली थी हमने, पूरा का पूरा जो हमने वो चार्ट बनाया था, फिर वो पूरा एक्सप्रेशन निकाल के हमने प्रूव किया था कि लॉग एन कैसे आई है। सेम वही तरीका है, सेम वही तरीका करना है आपको, कुछ एक्स्ट्रा नहीं करना है इसके अंदर, राइट? ये बात समझ में आ रही है? तो इस प्रकार आपको पता लग गया Insertion की time complexity of log n है। ये आपके लिए होमवर्क है कि भैया कैसे, लॉजिक मैंने बता दिया, डराइव कैसे करना है, डेरिवेशन आपके लिए होमवर्क है, समझ में आ गई बढ़िया, नहीं समझ में आई दोबारा करा देंगे, डन है, ये बात समझ में आ गई। अब भैया एक क्वेश्चन करने का मन कर रहा है, फटाफट एक क्वेश्चन करवा दो। तो क्वेश्चन मेरे सामने पड़ा है यार, ये वाला क्वेश्चन कहता है सर्च इन अ BST. इसमें मतलब there is a binary search tree consisting of n node है, आपको BST दिया हुआ है गिवन, और उसमें एन नोड्स पड़ी हुई हैं, ठीक है, हर नोड के अंदर कोई इंटीजर डेटा पड़ा हुआ है, और हमने आपको BST की रूट नोड दे दी है, आपको इंटीजर दे दिया एक्स, आपको बताना है क्या ये एक्स जो है इस BST के अंदर प्रेजेंट है या नहीं है। अगर प्रेजेंट है तो ट्रू रिटर्न कर देना, अगर नहीं है प्रेजेंट, एब्सेंट है, यानी फॉल्स रिटर्न कर देना। ये बात समझ में आ गई। तो इन शॉर्ट इसने क्वेश्चन ने बोला है कि एक ट्री मैं तुमको दूंगा, एक ट्री मैं तुमको दूंगा, ठीक है, एक BST मैं तुमको दूंगा, ये BST मिल गया। अब क्या हुआ, और तुम्हें एक नंबर दूंगा एक्स, तुम बस मुझे ये बता दो क्या ये नंबर एक्स इस पर्टिकुलर ट्री के अंदर प्रेजेंट है कि नहीं, ट्रू या फॉल्स, सिंपल लॉजिक। मैंने बोला तो बहुत ज़्यादा आसान है यार, तो बहुत ज़्यादा आसान है। कैसे करेंगे इस चीज़ को समझते हैं। लेट्स से कि मेरे पास ये एक BST पड़ा हुआ है, ठीक है, तो ये मेरे पास एक BST पड़ा है, यहाँ लेट्स से यहाँ ट्वेंटी वन पड़ा हुआ है, यहाँ टेन पड़ा हुआ है, यहाँ फाइव पड़ा हुआ है, यहाँ पे फिफ्टीन पड़ा हुआ है, यहाँ पे लेट्स से फिफ्टी पड़ा है, यहाँ पे फोर्टी पड़ा है, यहाँ पे सिक्सटी पड़ा है, फिफ्टी फाइव और सेवेंटी। बहुत बढ़िया, ये मेरी रूट नोड है। तो बेसिकली मेरे को किसी ने बोला कि एक्स लेट से आपका ट्वेंटी फाइव है, कुछ ऐसा निकालते हैं, दोनों केस निकालते हैं, एक बार प्रेजेंट भी निकाल लेते हैं, एक बार एब्सेंट भी निकाल लेंगे। तो हमने किसी ने बोला कि एक केस में एक्स आपका ट्वेंटी फाइव है और एक केस में आपका एक्स फिफ्टीन है, ठीक है। पहले हम इस केस की बात करते हैं, इसको सॉल्व करते हैं। तो हमने क्या किया, हमने बोला ट्वेंटी वन भाई क्या तुम ट्वेंटी फाइव हो, मतलब पूछ रहे हैं कि क्या तुम इसके इक्वल हो कि नहीं। तो उसने बोला ट्वेंटी वन तो नहीं है, मैं तो छोटा हूँ।
तो अगर तुम्हारा डेटा छोटा है तो क्या समझ में आता है कि राइट पार्ट में सर्च करो। कैसे? क्योंकि यहाँ पता लग गया यार तुम तो खुद ही छोटे हो और तुम्हारे लेफ्ट वाले पार्ट में तो और छोटे लोग होंगे, तो मुझे तो यार ट्वेंटी फाइव पे जाना है, तो इसका मतलब मैं राइट पार्ट में चला जाता हूँ, ठीक है। तो मुझे राइट पार्ट में सर्च करना है, ये बात समझ में आ गई। तो मैं ठीक है, मैं राइट में आ गया, यहाँ पे आ गया। फिफ्टी से पूछा, फिफ्टी भाई क्या तुम ट्वेंटी फाइव हो? उसने बोला नहीं यार मैं तो ट्वेंटी फाइव से बड़ा हूँ। ट्वेंटी फाइव से बड़े हो? ओहो, मुझे तो कोई छोटा नंबर चाहिए, यानी कि मुझे लेफ्ट पार्ट में सर्च करना है, तो यहाँ से मैं यहाँ पे आ गया, ठीक है। फोर्टी पहुँच गया। फोर्टी से पूछा, फोर्टी भाई क्या तुम ट्वेंटी फाइव हो? उसने बोला नहीं यार मैं तो बड़ा हूँ। तुम बड़े हो, ठीक है, लेफ्ट पार्ट में सर्च करता हूँ, लेफ्ट में गए, ओ हो हो नल आ गया यार, नल। तो जब नल आ गया इसका मतलब एबसेंट है दोस्त, एबसेंट है दोस्त, एबसेंट है दोस्त, और यहाँ से एबसेंट है दोस्त। ये बात समझ में आई? इस प्रकार आपने पता लगा लिया कि ये नंबर प्रेजेंट नहीं है। अब बात करते हैं अगले केस के बारे में। अगला केस है एक्स इक्वल टू फिफ्टीन का। हम गए ट्वेंटी वन के पास, रूट नोड तो वही है ना, तो हमने बोला ट्वेंटी वन भाई क्या तुम फिफ्टीन हो? कंपेयर कर रहे हैं तुम्हें बस। उन्होंने नहीं यार मैं तो बड़ा हूँ फिफ्टीन से। अच्छा तुम बड़े हो, मुझे तो कोई छोटा नंबर चाहिए था, छोटा नंबर कैसे मिलेगा? लेफ्ट पार्ट में जाना पड़ेगा दोस्त। ट्वेंटी वन से हम लेफ्ट पार्ट में आ गए, कहाँ पे? टेन पे। टेन से पूछे टेन भाई क्या तुम फिफ्टीन हो? उसने बोला नहीं यार मैं तो छोटा छोटा हूँ, यानी मुझे राइट पार्ट में जाना पड़ेगा। तो हम राइट पार्ट में पहुंच गए। यह फिफ्टीन, फिफ्टीन को हमने कंपेयर किया, अरे तुम तो बराबर हो, तो ठीक है। इसने बोला मैं तो प्रेजेंट हूँ भाई, प्रेजेंट, प्रेजेंट मैम। फिर इसने इसको बोला प्रेजेंट मैम, इसने इसको बोला प्रेजेंट मैम, डन है। तो इस प्रकार हम सर्च करते हैं। तो लॉजिक क्या समझ में आता है? तीन चीज़ें समझ में आती है यार। पहली चीज़ कि अगर आप नल तक पहुंच गए तो आपको रिटर्न फॉल्स, एबसेंट वाला केस बेसिकली, राइट, ये नल है आपका, ठीक है। नल तक, नल तक अगर आप पहुंच गए तो इसका मतलब आपका नोड प्रेजेंट नहीं है, ये बात समझ में आती है, राइट। ये मेरा बेस केस हो गया। फिर क्या बोला मैंने, मैंने सिंपल सी चीज़ बोली कि आपका रूट का जो डेटा है ना, अगर आपका रूट का डेटा जो है वो बड़ा है, जो भी मैं एक्स पास कर रहा हूँ, अगर आपका रूट का डेटा जो है वो बड़ा है एक्स से, इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है कि मुझे कोई छोटा नंबर चाहिए। छोटा नंबर कहाँ मिलेगा? छोटा नंबर लेफ्ट पार्ट में मिलेगा। तो मैंने क्या बोला, लेफ्ट पार्ट में जाओ। इसको मैंने इफ लगा दिया, इसको मैंने लेफ्ट पार्ट बोल दिया और यहाँ एल्स लगा दिया, एल्स के अंदर मैं राइट पार्ट डाल दिया। सिंपल कोड है एकदम, आ गया मजा। इसको कोड कर लेते हैं, गेम बहुत आसान है, दो मिनट की गेम है सिर्फ यार, ठीक है। तो फटाफट कोड लिख लेते हैं, फटाफट कोड लिख लेते हैं। हमने क्या बोला सबसे पहले बेस केस। बेस केस क्या कहता है कि अगर आप root is equal to is equal to null तक पहुंच चुके हैं तो इसका मतलब है कि भैया आपकी नोड प्रेजेंट नहीं है, तो रिटर्न फॉल्स, डन। पर एक बेस केस तो और बन सकता है ना भैया कि मान लो आपको जो डेटा ढूंढना था वो मिल गया, मान लो जो डेटा आप ढूंढ रहे हो वो मिल गया, मैंने कहा हाँ भाई एक और बेस केस बन गया कि रूट का data is equal to equal to x, तो इस केस में आपने क्या किया, रिटर्न ट्रू। मैंने बोला ठीक है, यही दो बेस केस बनते हैं, ठीक है। इसके बाद मैंने क्या बोला, सिंपल रिकर्सिव कॉल्स आएंगी मेरी, जो मैंने आपको बताया यहाँ पे कि लेफ्ट पार्ट चेक करना, राइट पार्ट चेक करना। मैंने बोला इफ रूट का डेटा, रूट का data is greater than x, यानी जो मुझे चाहिए था वो मिला नहीं है, उससे कोई बड़ी वैल्यू मिल गई, यानी मुझे कोई छोटी वैल्यू चाहिए, छोटी वैल्यू कहाँ मिलती है, लेफ्ट पार्ट में मिलती है, लेफ्ट पार्ट में। तो मैंने बोला सिंपल आंसर रिटर्न कर दूंगा लेफ्ट पार्ट का। तो हमने बोला search लेफ्ट पार्ट में, यानी रूट के लेफ्ट में सर्च कर लिया एक्स को, ठीक है। एल्स यानी राइट पार्ट, यहाँ मैंने आंसर रिटर्न कर दिया राइट पार्ट का। सर्च इन BST और रूट का राइट, खत्म। इतना ही कोड था दोस्त। हमने क्या बोला, अगर तुम्हारी रूट नल है तो तुम ढूंढ ही नहीं पाए, तुम्हें मिली नहीं नोड यार, घर चले जाओ अपने, फॉल्स। सेकंड, क्या पता तुमने ढूंढ ली हो, रूट का data equal to equal to x, तो भाई ट्रू बोल दो, नहीं तो फिर ऐसा करो कंपेयर कर लो रूट के डेटा से और देखो लेफ्ट पार्ट में मिलेगी या राइट पार्ट में मिलेगी, डन, खत्म। रन कोड करो, रन कोड करो, रन कोड कर दिया, फटाफट करो, फटाफट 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 दोस्त, फटाफट फटाफट। हाँ करेक्ट आंसर आ गया, बहुत बढ़िया। सबमिट करते हैं, सबमिट किया और चल जा चल जा चल जा चल जा, फटाफट फटाफट, चलो चलो, तो टी एल मार गया, बहुत बढ़िया। तो यहाँ पर एक चीज़ हमें समझनी पड़ेगी, जो हमने सोल्यूशन लिखा है रिकर्सिव वाला, इसकी जो टाइम कॉम्प्लेक्सिटी है, आप कितनी टाइम में इसको कर रहे हो। ये तो टाइम कॉम्प्लेक्सिटी अगर बात करें तो मुझे क्या समझ में आता है कि टाइम कॉम्प्लेक्सिटी मेरी नॉर्मल केस में, एवरेज केस के अंदर वो ओ ऑफ लॉग एन होने वाली है, ओ ऑफ हाइट होने वाली है, और वर्स्ट केस के अंदर आपका स्क्यूड Binary Search Tree है, इस प्रकार का है कि चलो सिंगल ऐसे ही ऐसे ही आप चलते जा रहे हैं, तो वो ओ एफ ओ ऑफ एन कर जाएगी, राइट। ये बात हमें समझ में आती है। और स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी सोल्यूशन की सेम यार, आपके रिकर्जन स्टैक जब बनाओगे तो आपको पता लग जाएगा ओ ऑफ एच वो दोबारा से आप लेने वाली है। स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी, क्या मैं सोल्यूशन को ऑप्टिमाइज कर सकता हूँ? मुझे समझ में आता है कि ट्रैवर्सल के तरीके में जिस प्रकार हम सर्च कर रहे हैं, हमने देखा भी एब्सेंट कैसे है, प्रेजेंट कैसा है, वो तो सेम रहने वाला है, बट अगर मैं इसको रिकर्जन की जगह आइटरेटिव वे में लिख दूँ तो मेरा स्पेस कॉन्स्टेंट हो जाएगा, ठीक है। तो वो चीज़ हम कर सकते हैं, इसको आइटरेटिव वे में लिख सकते हैं, ठीक है। तो वो कर सकते हैं। हमने क्या बोला कि एक नोड बना लेते हैं पहले तो यार, हमने बोला एक नोड बना लेते हैं, हमने बोला एक फटाफट पॉइंटर क्रिएट कर लेते हैं, इसका नाम हमने रख दिया कुछ भी टेम्प, और ये किसके इक्वल रख दिया, रूट के इक्वल कर दिया, ठीक है। अब मैंने क्या बोला, सिंपल यार, while root not equal to null, चलो जब तक रूट नल नहीं है तब तक चलाते रहो। पहली चीज़ क्या हो सकती है कि मान लो रूट का डेटा जो है वो is equal to equal to x हो गया, अगर ये हो गया तो रिटर्न ट्रू, सिंपल चीज़, सिंपल रिटर्न ट्रू कर दो, डन। अगली चीज़ क्या हो सकती है कि अगर आपके रूट का डेटा जो है वो बड़ा है एक्स से, इसका क्या मतलब है, मुझे लेफ्ट पार्ट में जाना है। लेफ्ट पार्ट में जाने का क्या मतलब है, आपने बोला कि यार टेम्प को ना लेफ्ट पार्ट में ले जाओ, खत्म, ठीक है। फिर यहाँ पे आपने एल्स कंडीशन लगा दी कि राइट पार्ट में जाना है, टेम्प को आपने टेम्प के राइट में भेज दिया, डन है, ठीक है। और अगर आप इस लूप से बाहर आते हैं तो इसका मतलब है कि आपको वो डेटा मिला ही नहीं, तो हमने रिटर्न फॉल्स कर दिया, ठीक है। ये बात समझ में आ रही है? रन कोड करते हैं फटाफट एक बार।
चलो चलो चलो। चलो चलो चलो। ठीक है, हमने कहीं गलती करी है, हमने कहीं गलती करी है, सोचो सोचो सोचो। हाँ, तो हमने लूप में गलती कर रखी है, हमने लूप में रूट लगा रखा है और हम बढ़ा रहे हैं टेम्प को। ठीक है, तो हमने बेसिकली बोल दिया टेम्प टेम्प टेम्प। अब दोबारा चलाओ, क्योंकि बहुत टाइम लग रहा था, मैंने कहा इतना टाइम लगना नहीं चाहिए, कहीं लॉजिकल गलती कर दी लगता कहीं पर। ठीक है, तो यहाँ पे टी की जगह इंट लिखना है। अब इसको रन कर देते हैं। चलो, और कितनी गलती करोगे ज़िंदगी में, इजी क्वेश्चन के अंदर भी इतनी गलतियाँ करोगे तो कहाँ से कुछ चलेगा। करेक्ट आंसर आया आया, सबमिट करके देखो एक बार चलता है कि नहीं। चल गया, बहुत बढ़िया। तो हमने दो तरीके देख लिए सर्च करने के BST में, पहला आपका रिकर्सिव वे, सेकंड आपका आइटरेटिव वे। ठीक है, दोनों चीज़ें हमें समझ में आ चुकी हैं। कोड बड़ा प्यारा था, ध्यान से देखो। हमने क्या बोला कि हमने टेम्प को स्टार्ट कर दिया रूट से, हमने सिंपल चेक किया, जब तक टेम्प नल नहीं हो तब तक चलाते जाओ, नल हो जाएगा तो फॉल्स रिटर्न कर दूंगा, जैसे हमने रिकर्सिव सोल्यूशन में किया था। फिर हमने बोला कि यार अगर मेरा डेटा मिल गया तो रिटर्न ट्रू, नहीं तो या तो लेफ्ट पार्ट में हो गया, नहीं तो राइट पार्ट में हो गया। सिंपल, जो हमने रिकर्सिव में किया वही लिखा है, थोड़ा सा बस हमने दिमाग का प्रयोग कर लिया है। ठीक है, तो ये बात समझ में आ रही है। चलो, तो हमें आज के टाइम पे कोई बोले कि तुम्हें Insertion आता है BST में, हम बोलेंगे दोस्त आता है। ठीक है, हमें कोई बोले तुम्हें यार सर्च आता है, मैंने बोला हाँ दोस्त सर्च आता है। ठीक है, तो ये बात समझ में मुझे आ रही है। अब मैंने क्या बोला, डिलीशन, क्या तुम्हें डिलीशन आता है, क्या तुम्हें डिलीशन आता है? ये समझना इंपॉर्टेंट है, बट मेरी अभी फ्लाइट है तो मैं तुम्हें ही समझाऊंगा नहीं, अभी मैं जा रहा हूँ बैंगलोर, बैंगलोर जाके शूट करूंगा, फिर तुम्हें समझाऊंगा। ठीक है, तो मिलेंगे आपसे इसी वीडियो में, मिलेंगे यार, अभी तो मिलना क्या है, चलो मिलते हैं बैंगलोर फिर, चलो bye.
So continuing right from Bangalore, हम बात करें तो डिलीशन के बारे में। Insertion का मुझे पता लग गया था कि Insertion के लिए अगर मैं एवरेज केस की बात करूं तो मेरी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी ओ ऑफ एच रहती है, सर्च में भी सेम ओ ऑफ एच रहती है। और मैं स्क्यू ट्री की बात करता हूँ वर्स्ट केस के अंदर कि जहाँ पे आपका ट्री इस प्रकार का हो या फिर इस प्रकार का हो, तो यहाँ पे मेरी time complexity O of N हो जाती है, ओ ऑफ एन हो जाती है, N is number of node, ये एच है और वो एन है, राइट। तो ये बात समझ में आ गई। डिलीशन की अब बात करें, डिलीशन किस प्रकार करना है एक BST के अंदर। ठीक है, बहुत प्यारी चीज़ है, बहुत आसान चीज़ है। इसको करने से पहले एक चीज़ हम ध्यान से अगर गौर करें, रिसेंटली हमने यहाँ पे इन ऑर्डर, प्री ऑर्डर और पोस्ट ऑर्डर प्रिंट करवाया था। तो अगर मैं ध्यान से देखूं मुझे क्या दिख रहा है कि इन ऑर्डर जो भी आया ना यार, वो सॉर्टेड है, वो सॉर्टेड है। तो आपको यहाँ पे ये चीज़ समझ में आ रही है, एक प्रॉपर्टी आपको और मिल गई कि इन ऑर्डर, इन ऑर्डर मतलब एल, हटाओ इसको, L N R, in order of BST is sorted. ठीक है, तो इस चीज़ का फायदा उठा सकते हो आप। ठीक है, तो अगर आप किसी भी Binary Search Tree का इन ऑर्डर आप निकालोगे तो हमेशा सॉर्टेड ऑर्डर में आएगा, राइट। हम देख पा रहे हैं यहाँ पे कि देखो सॉर्टेड है ये, है ना।
तो इस चीज़ का हम जब क्वेश्चन सॉल्विंग कर रहे होंगे तब हम इसका भी फायदा उठाने वाले हैं। हमें पता है कि यार ये चीज़ हमेशा सॉर्टेड ऑर्डर में आएगी तो मैं इसका फायदा उठा सकता हूँ। चलो अब बात करते हैं लेट्स से लेट्स से कि मुझे मिनिमम वैल्यू निकालनी है BST के अंदर। तो बहुत बहुत सिंपल चीज़ आपको सिखाने वाला हूँ मैं, अभी समझ में आ जाएंगी। तो मैंने क्या बोला कि ये एक BST है, मान लो कि यहाँ पर ये कुछ कुछ नोट्स बनी पड़ी हैं, ठीक है, मान लो कि ये ट्री है। डिलीशन मैं समझा सकता हूँ बट फिर भी थोड़ा एक्स्ट्रा आपको चीज़ दिखा रहा हूँ ताकि और क्लैरिटी मिल जाए। तो मैंने क्या बोला, लेट से यहाँ पचास पड़ा है, यहाँ मान लो आपका बीस पड़ा है, यहाँ दस है और यहाँ तीस है, यहाँ सत्तर है, यहाँ नब्बे है, यहाँ एक सौ दस है। बन गया BST, बन गया BST। मैंने क्या बोला कि मुझे मिनिमम वैल्यू निकालनी है। अगर आप BST के केस में देखेंगे तो मिनिमम वैल्यू हमेशा कहाँ पर होगी, लेफ्ट मोस्ट जगह पे, कि आप रूट नोड से स्टार्ट करो, आप बस लेफ्ट लेफ्ट जाए जा रहे हो, लेफ्ट लेफ्ट लेफ्ट, जहां पर भी नल मिल गया भाई रुक जाओ बस। तो लेफ्ट मिनिमम वैल्यू आपकी इस प्रकार आएगी कि आपने सिंपल बोला, एक पॉइंटर बना लिया कि भाई temp is equals to root, ठीक है, और आपने क्या बोला, वाइल रूट का left is not equal to null, root को आप, सॉरी यहाँ पे रूट नहीं है, टेम्प आएगा, यहाँ पे आपने फिर टू टेम्प को उसके लेफ्ट में लेते जा रहे हो बस, जब तक टेम्प का लेफ्ट नल नहीं आ रहा आप उसको लेफ्ट में लेते जा रहे हो, ठीक है। यहाँ शुरू किया, अब बस मैं क्या करता जाऊंगा, मैं बस left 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 जाता रहूंगा जब तक वो नल नहीं होता, राइट। तो यहाँ से मैं जो भी वैल्यू जहाँ पे मैं स्टैंड कर रहा हूँ वो मेरा आंसर हो जाएगा। मैंने रिटर्न कर दिया टेम्प, तो यहाँ पर मेरा टेम्प मिनिमम वैल्यू को पॉइंट कर रहा होगा। समझ में आई बात? इसी प्रकार अगर मुझे बोले कि यार मैक्सिमम नंबर निकालना है, मैक्सिमम वैल्यू निकालना, तो मुझे क्या समझ में आता है, ठीक है मैं रूट पे खड़ा हूँ, मुझे करना सिर्फ राइट जाना है, राइट राइट राइट, जब तक आपका राइट वाला पार्ट नल ना हो जाए, ठीक है। तो मुझे पता लग गया कि एक सौ दस जो है ये मैक्सिमम है, ये मैक्सिमम है। कोड अगर मुझे लिखना हो सिंपल सेम, मैंने बोला कि temp is equals to root, और मैंने क्या बोला कि वाइल टेम्प का right not equal to null, जब तक नॉट इक्वल टू नल है टेम्प को बस राइट में लेते जाओ कि यार temp is equals to temp का राइट, राइट डन है, और आपने टेम्प को रिटर्न कर दिया। तो इस प्रकार आप मैक्सिमम वैल्यू निकाल लेंगे BST के अंदर। तो अगर आपको कोई बोले कि मिनिमम वैल्यू निकाल के दो या मैक्सिमम वैल्यू निकाल के दो, आप, आप वो फंक्शन लिख सकते हैं। आपके लिए वो फंक्शन निकालना बहुत ज़्यादा आसान काम है, राइट। एक बार फटाफट कोड लिख देता हूँ ताकि आपको क्लैरिटी मिल जाए कि मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। मैंने क्या बोला, आ, मैंने बोला कि एक नोड रिटर्न करेगा, इसका नाम रख दिया फंक्शन का मिन वैल्यू, इसके अंदर मैंने पास कर दिया रूट नोड को, ठीक है। हमने क्या बोला कि एक नोड मैंने बना ली टेम्पररी, इसका नाम रख दिया हमने टेम्प, इसको हमने रूट के इक्वल कर दिया। और सिंपल सी चीज़ है, मैंने बोला जब तक टेम्प का left is not equal to null, कुछ मत करो, बस टेम्प को लेफ्ट की तरफ लेके जाते रहो, temp is equal to temp का लेफ्ट, राइट।
रिटर्न टेम्प। इस प्रकार मैंने ये फंक्शन लिख लिया। सेम अगर मैं इसको कॉपी पेस्ट कर दूं और मुझे एक फंक्शन लिखना हो मैक्स वैल्यू का, मैक्स वैल्यू का, ठीक है, तो बस मैंने राइट से रिप्लेस कर दिया इसको और ये मेरा मैक्स वैल्यू का फंक्शन भी डन हो गया। अब अगर कोई मुझसे पूछे कि यार मिनिमम वैल्यू क्या है, तो मैं इस प्रकार बता दूंगा यार, मिन वैल्यू इज, आपने फंक्शन कॉल मार दिया मिन वैल्यू का, इसमें रूट पास कर दिया, जो भी आंसर आया उसका डेटा प्रिंट करा दिया, डन। इसी प्रकार आपने मैक्स वैल्यू प्रिंट करानी है, ठीक है, तो आपने बोला कि मैक्स वैल्यू इज, और आपने मैक्स वैल्यू वाले फंक्शन को कॉल कर दिया, डन है। हमने फटाफट से क्लियर किया। ओहो, हम तो वो इनपुट ही भूल गए <laughs> जो हमें लिखना था। चलो कोई बात नहीं, इनपुट हमने यहाँ पे सेव किया गया नहीं किया, कोई बात नहीं, बना लेते हैं इनपुट। तो अगर इस केस में मुझे इनपुट बनाना हो तो मुझे क्या दिखता है, पचास लिखता हूँ मैं, पचास बीस सत्तर दस तीस नब्बे एक सौ दस माइनस वन। इस प्रकार मेरा मिनिमम वैल्यू आनी चाहिए दस और मेरी मैक्सिमम वैल्यू आनी चाहिए एक सौ दस। मैंने प्रिंट किया तो मिनिमम वैल्यू आ गई दस और मैक्सिमम वैल्यू आ गई एक सौ दस। तो ठीक है, एक और कुछ और फंक्शंस मैंने यहाँ पर सीख लिए हैं, ठीक है, कुछ और फंक्शंस मैंने यहाँ पर सीख लिए हैं। जब मैंने आपको ये सिखा दिया कि मिनिमम वैल्यू और मैक्सिमम वैल्यू कैसे निकालते हैं, तो यहाँ पे आपके लिए मैंने एक होमवर्क रखा जो आपको खुद देखना है। आपको दो चीजें पढ़नी है, आपको पढ़ना है कि इन ऑर्डर प्रेडिसेसर क्या होता है और कैसे निकालते हैं, उसी प्रकार इन ऑर्डर सक्सेसर क्या होता है और कैसे निकालते हैं, राइट। मैं आपको समझा देता हूँ क्या चीज की बात कर रहे हैं। लेट से मैंने क्या बोला कि थर्टी का, ये थर्टी यहाँ पर लिखा है, थर्टी नोड का, ये जो नोड यहाँ पे थर्टी बनी हुई है, ये इसका इन ऑर्डर प्रेडिसेसर निकालो। क्या मतलब इस बात का? इस बात का मतलब है कि जब मैं इन ऑर्डर प्रिंट करूंगा ना यार, तो थर्टी से पहले क्या आएगा, ट्वेंटी। तो इसका इन ऑर्डर प्रेडिसेसर क्या हो गया थर्टी का, थर्टी के केस में ये क्या आ गया, ट्वेंटी है जी। सक्सेसर, सक्सेसर मतलब थर्टी के बाद इन ऑर्डर में क्या है, फिफ्टी, तो सक्सेसर क्या आ गया, फिफ्टी आ गया, ठीक है। निकालना कैसे है ये आपको देखना है, बहुत आसान चीज है, कुछ भी मुश्किल नहीं है इसके अंदर। ये जो हमने यहाँ पर ये कलाकारी यहाँ पर की है, ये भी सेम यूज होने वाली है, ठीक है। तो ये चीजें आपके लिए होमवर्क में है, इस चीज पर आपको काम करना है, राइट, क्योंकि मैं कितना ही करा लूं, जब तक आप खुद प्रैक्टिस नहीं करेंगे आपको चीजें समझ में आएंगी नहीं, ठीक है। तो आज के टाइम पे हमने मिन वैल्यू मैक्स वैल्यू वाला फंक्शन बना के देख लिया है। कॉम्प्लेक्सिटी आपको साफ साफ नजर आ रही है कितनी ही है ये, है हाइट की तरफ जा रहे हैं हम, जो भी मैक्सिमम हाइट आपकी डेप्थ होगी ट्री की। प्रीडिसेसर सक्सेसर ये आपको खुद ढूंढ के लाना है, ये आपको खुद खुद ढूंढ के लाना है, राइट। अब चलते हैं डिलीशन की तरफ, अब चलते हैं डिलीशन की तरफ कि मेरे पास एक ट्री है और मैं उस ट्री में से एक नोड को डिलीट करना चाहता हूँ। चलो पहले ट्री बनाते हैं फटाफट, साफ सुथरा सा, कि ये एक नोड है, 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 फिर यहाँ पर ये एक नोड है और यहाँ पर एक नोड है। हमने इसको कनेक्ट कर दिया
ये इसको पॉइंट करता है, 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 ये इसको पॉइंट करता है और ये इसका लेफ्ट चाइल्ड है, ये रूट नोड है। ये मैंने एक साफ सुथरा सा ट्री बना दिया आपके लिए। मैंने बोला यहाँ पर हंड्रेड है वैल्यू, लेफ्ट पार्ट में छोटी होती है, लेट से मैंने बोला फिफ्टी है, यहाँ मैंने बोला ट्वेंटी फाइव है, यहाँ मैंने बोला कि सेवेंटी है और सेवेंटी छोटी सिक्सटी हो गई, बहुत बढ़िया। ऐसी मैंने यहाँ पे बोला ये कितनी है, एक सौ दस है, ये एक सौ बीस है और ये एक सौ पंद्रह है, ठीक है। तो एक BST मैंने यहाँ प्रिपेयर कर लिया, मुझे ये बात समझ में आ गई। मैंने बोला मुझे कोई नोड डिलीट करनी है, तो मैंने एक जो नोड मुझे डिलीट करनी है वो बताना पड़ेगा ना कौन सी नोड मैं डिलीट करना चाहता हूँ। लेट से मैंने बोला कि मुझे एक सौ बीस को डिलीट करना है। समझ में आ रही है? समझ में आ गई? तो मुझे एक सौ बीस को यानी इस पर्टिकुलर नोड को, इस पर्टिकुलर नोड को मुझे डिलीट करना है। तो मैंने क्या बोला, ठीक है पहले मुझे इस नोड तक पहुंचना पड़ेगा, ठीक है। एल्गो वाइज लिखना शुरू करते हैं। पहले क्या करना है, पहले मुझे इस नोड तक पहुंचना है, नोड तक पहुंचना है। कैसे पहुंचोगे? रिकर्सिव वे में मेरी कॉल जा रही होगी, या तो मैं इन ऑर्डर वे में जा रहा हूँ या पोस्ट ऑर्डर प्री ऑर्डर, तीन तरीके मेरे पास जाने के। उस वे में जा रहा हूँ तो रिकर्जन के द्वारा मैं इसके तक पहुंच तो जाऊंगा, यानी एक इफ कंडीशन मैंने लगा रखी होगी जहाँ पर मैं सिंपल सिंपल बोल रहा हूँ आपसे कि इफ रूट का data is equal to is equal to जो भी आपने लेट से एक्स वैल्यू दे रखी है वो उसके इक्वल हो गई, तो कुछ को प्रेसिंग कर दो डिलीट करने की, राइट। एल्स, एल्स क्या हो सकता है, या तो जो रूट का डेटा वो छोटा है या तो बड़ा है। अगर रूट का डेटा लेट से मैंने बोला एल्स इफ कंडीशन लगाई, रूट का डेटा जो है वो बड़ा है जो आप नोड सर्च कर रहे हो उससे, ये तो ऑलरेडी हम सर्च में देख चुके हैं क्या होता है इस केस में। तो आपकी जो नोड आप सर्च कर रहे हैं एक्स उससे बड़ा है डेटा, तो यानी इसका मतलब क्या है, इसका मतलब आपको कोई छोटी चीज चाहिए थी, छोटी चीज चाहिए थी, इसका मतलब क्या था, लेफ्ट पार्ट में जाना है, लेफ्ट पार्ट में रिकर्सिव कॉल मार दिया आपने, ठीक है। एल्स यहाँ पे सेम आपका रूट का डेटा जो है वो लेस देन होगा एक्स से, यानी आपको राइट पार्ट में जाना है। बन गया कोड, इतना ही था कोड, रिकर्सिव कॉल चलेगी यहाँ पे, डन है। तो इस प्रकार को कुछ कर दिया हमने। क्या बोला कि मेरी एल्गो क्या कहती है, पहले तो मुझे उस नोड तक पहुंचना पड़ेगा, तो मैंने क्या बोला कि पहले उस नोड तक पहुंचो, equal to equal to x मिलती है तो मैं ये कुछ प्रोसेसिंग कर दूंगा, बताएंगे क्या करना है यहाँ पे, ऐसा कुछ कुछ कर दूंगा, इससे डिलीट हो जाएगा। उसके अलावा क्या हो सकता है कि आपके ऐसी नोड पर आ गए जिसका डेटा जो है, जो नोड आप सर्च कर रहे हो उससे बड़ा है, तो आपने बोला ठीक है अगर वो बड़ा है तो मुझे लेफ्ट पार्ट में सर्च करना है, राइट पार्ट को मैं नेग्लेक्ट कर देता हूँ, तो आप लेफ्ट पार्ट में सर्च करने पड़ेंगे, ठीक है। उसके बाद आपने बोला एल्स, यानी कि लेफ्ट पार्ट में सर्च नहीं करना, लेफ्ट पार्ट को नेग्लेक्ट करना है, मुझे सिर्फ राइट पार्ट में जाना है, तो राइट पार्ट में आप चले गए, इतना हो गया। अब बात करते हैं, ठीक है भाई ये बात समझ में आ गई, नॉर्मल चीजें हैं, आपने शुरू में एक बेस केस लगा रखा होगा रूट इक्वल टू नल वाला, तो वो हम कर देंगे। बट यहाँ पर डिलीट कैसे करना है ये समझते हैं। डिलीट करने के चार केसेस बन सकते हैं यार, डिलीट करने के चार केसेस बन सकते हैं। जिस नोड को मुझे डिलीट करना है, जिस नोड को मुझे डिलीट करना है, जिस नोड को मुझे डिलीट करना है, हो सकता है उसके जीरो चाइल्ड हो, यानी कि वो एक लीफ नोड हो कि यार यहाँ लेफ्ट में भी नल है और ये राइट में भी नल है। तो इस केस में क्या करूंगा, उसका जीरो चाइल्ड है यानी लेफ्ट में भी नल है और राइट में भी नल है, तो इस केस में क्या करूंगा, सिंपल इसको डिलीट कर दूंगा और ऊपर नल भेज दूंगा, है ना। जैसे मैं अगर मान लो मुझे ये वाली नोड डिलीट करनी होती तो मैं क्या करता, इसको यहाँ हटा के नल डाल देता कि भाई सेवेंटी जो है अब नल को पॉइंट कर रहा होगा, सिंपल, राइट। तो जीरो चाइल्ड वाला केस में सॉल्व करना, जीरो चाइल्ड केस में क्या करूंगा, मैं उस नोड को डिलीट कर दूंगा जो भी वो नोड होगी, ठीक है, ताकि मैं उसका स्पेस फ्री करा सकूँ, और ऊपर रिकर्सिव कॉल में नल पास कर दूंगा। ठीक है, यहाँ पे आपको नोड एग्जिस्ट नहीं करती, यहाँ पे नल एग्जिस्ट करता है। सेकंड केस क्या होता है, सेकंड केस है कि इसका एक चाइल्ड है यार। अब एक चाइल्ड के दो केस बन सकते हैं कि या तो वो चाइल्ड जो है वो लेफ्ट चाइल्ड हो, कि लेट से इसके अंदर एक लेफ्ट चाइल्ड ये पड़ा हुआ है, या फिर एक राइट चाइल्ड हो इसके पास कि लेफ्ट में तो नल है राइट चाइल्ड। बट ठीक है, दोनों केस सेम ही है। आपका सिंगल चाइल्ड है, इस केस में आपका लेफ्ट चाइल्ड है, इस केस में आपका राइट चाइल्ड है। इस केस में क्या करूं भैया मैं, मैंने बोला दोस्त बहुत आसान है, क्या करना है, इसको हटा दो, क्योंकि ये तो मुझे डिलीट करनी थी, ये डिलीट करनी है ना, इसी का तो वन चाइल्ड है। तो मैंने क्या कि इसको हटा दो और इस वाले नोड को ऊपर भेज देना, इसको हटा दो और इसी वाले नोड को ऊपर भेज देना, समझे। तो मैंने बेसिकली क्या बोला, लेट से मुझे 120 डिलीट करना है, तो मैंने क्या बोला 120 को हटा दो और 115 को ऊपर भेज देना। तो क्या स्टेट हो जाएगी, स्टेट इस प्रकार की हो जाएगी कि यहाँ पर एक नोड आ गई 115 नाम की। समझ में आई? तो ये लॉजिक आपको समझ में आ गया होगा, ये लॉजिक आपको समझ में आ गया होगा कि हमने बस ऊपर नोड को हटा दिया और जो भी वो सिंगल चाइल्ड था उसको हमने ऊपर भेज दिया। ये बात समझ में आई? इसको लिखना कैसे है ये समझते हैं एक बार। मैंने क्या बोला कि लेट से मैं लेफ्ट चाइल्ड वाला केस पकड़ रहा हूँ अभी, लेट से मैं लेफ्ट चाइल्ड वाले केस की बात कर रहा हूँ कि इसका लेफ्ट चाइल्ड है, यानी ये वाले केस की बात कर रहा हूँ। तो मैंने क्या बोला कि ठीक है, अभी तो मैं इस नोड पे कहीं ना कहीं स्टैंड कर रहा हूँ, इसका नाम रूट है। तो मैंने बोला ठीक है, ये क्या नोड है, इसका नाम रूट का लेफ्ट होगा, तो इसको कहीं स्टोर करा देता हूँ। तो मैंने एक पॉइंटर बना लिया टेम्प, जिसमें रूट के लेफ्ट को स्टोर करा लिया, स्टोर करा लिया। क्यों स्टोर कराया भैया अभी पता लग जाएगा। फिर मैंने क्या बोला इसको डिलीट करो, मैंने रूट को डिलीट कर दिया। अब लेट से मैंने इसको ऊपर सेव नहीं कराया होता टेम्प में तो ये तो लॉस्ट हो जाती, तो इसलिए मैंने इसको पहले ही सेव करा लिया। तो अब मैंने ऊपर क्या किया कि चलो जब ये डिलीट कर दिया, अब मैंने क्या करना है, मुझे इसको ऊपर वापस भेज देना। मैंने रिटर्न कर दिया टेम्प को, रिटर्न कर दिया टेम्प को। सेम इसी प्रकार आपको राइट चाइल्ड वाले केस के लिए भी करना है यार, राइट चाइल्ड वाले केस के लिए भी करना है। आपने क्या बोला कि टेम्प जो है वो क्या है, वो रूट का राइट है, ठीक है। आपने रूट को जो है वो डिलीट कर दिया और आपने ऊपर जो है टेम्प को भेज दिया। ये बात समझ में आ रही है? इस प्रकार आपने एक और केस हैंडल कर लिया। तीन केस तो आपको समझ में आ गए। अब बात करते हैं हमारे चौथे केस के बारे में। चौथा केस क्या होता है? चौथा केस ये बन सकता है कि आपकी नोड के जो आपको नोड डिलीट करनी है उसके दो चिल्ड्रन हैं, यानी कि एक ऐसी नोड है, आप इसको डिलीट करना चाहते हैं, इसका नाम मैंने बोल दिया कि नोड टू डिलीट। इसके दो चिल्ड्रन है भाई, एक यहाँ पे है और एक यहाँ पर है। जब मैं बोलता हूँ चिल्ड्रन तो आप मान सकते हो कि एक नोड भी हो सकती है और एक एंटायर सब ट्री भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है ना, सिर्फ नोड नहीं सब ट्री भी हो सकता है हर केस में, यहाँ पर भी और ऊपर भी और ऊपर भी, हर जगह एक सब ट्री भी हो सकता है। अब यहाँ पर आएगा मजा समझने में, देखो कैसे करना है, बहुत सिंपल चीज है। मैंने क्या बोला कि अगर मुझे ये वाला केस हैंडल करना है, लेट से कि मैं 50 को डिलीट करने की बात करता हूँ, 50 को डिलीट करने की बात करता हूँ, मेरे पास दो तरीके हैं इसको डिलीट करने के। मैंने लेट से 50 को डिलीट कर दिया, इसके जगह पर मुझे कोई नोड लानी पड़ेगी, तो मैंने बोला 50 की जगह पे ना यहाँ पर उसके लेफ्ट पार्ट में से, उसके लेफ्ट में से मैक्सिमम वैल्यू उठा लो, अब जिस बच्चे ने वो इन ऑर्डर प्रेडिसेसर और इन ऑर्डर सक्सेसर वाली चीज पढ़ रखी होगी वो समझ जाएंगे मैं क्या कहना चाह रहा हूँ, ठीक है। आपको ये वाली चीज तभी समझ आएगी जब आपने होमवर्क किया होगा। तो मैंने क्या बोला, पहला ऑप्शन मेरे पास है कि लेफ्ट साइड में से, लेफ्ट सब ट्री में से मैक्सिमम वैल्यू उठा लो। तो 50 का लेफ्ट सब ट्री में क्या पड़ा है, सिर्फ 25 पड़ा है, तो आप 25 उठा लाए। तो आपने क्या किया, आपने इस 50 की वैल्यू को बेसिकली रिप्लेस कर दिया 25 से। समझ में आई? आपने क्या किया, डिलीट नहीं किया अभी, आपने 50 को 25 से रिप्लेस कर दिया कि 50 को काट के यहाँ पे 25 लिख दो, अभी कोई स्पेस फ्री नहीं कराया। उसके बाद आपने क्या बोला कि जो भी नोड लाए हो ना यार, जैसे 25 लाए थे, उसके लेफ्ट पार्ट में से उस नोड को हटा देना रिकर्सिवली। कैसे होगा नहीं सोचना, रिकर्जन कर देगा, बट लॉजिक समझ में आ रहा है कि मुझे कोई नोड अगर डिलीट करनी है, उसके पास दो चाइल्ड पड़े हुए हैं, तो मैं क्या बोलूंगा, पहला ऑप्शन है कि लेफ्ट में से मैक्सिमम वैल्यू को लाके यहाँ पर कॉपी कर दो और फिर उस नोड को डिलीट कर दो। ये उस नोड का क्या मतलब है भैया, जो आप ये वैल्यू लाए थे ना यार इस नोड को, तो अब आपका, अब आपका क्वेश्चन क्या हो गया, पहले क्वेश्चन था कि 50 पड़ा उसको डिलीट करो, अब क्वेश्चन क्या है, इस 25 को डिलीट करो। अब रिकर्सिवली ये भी चेक करेगा, यहाँ पे दो चाइल्ड है या जीरो चाइल्ड है, वन चाइल्ड है, वो बाकी तरह प्रोसेसिंग रिकर्सिवली हो जाएगी, वो देखने की नीड नहीं है। बट मैं समझ में आ गया, इसको डिलीट करना तो डिलीट हो गया, पहला ऑप्शन ही हो गया। सेकंड ऑप्शन क्या कहता है कि राइट साइड में से या राइट सब ट्री में से, राइट सब ट्री में से मिनिमम वैल्यू उठा लो, यानी कि ये पूरा राइट सब ट्री, इसकी मिनिमम वैल्यू क्या है, 60 है। तो आपने जो यहाँ पर स्टार्टिंग में 50 लिखा हुआ था ना, उसको रिप्लेस कर दिया किसके साथ, 60 के साथ। और आपने फिर क्या बोला कि इस राइट सब ट्री के अंदर 60 को डिलीट कर देना, तो आपने 60 को डिलीट कर दिया। तो इस प्रकार आपका ट्री बन जाएगा, ये आपकी ट्री की स्टेट बन जाएगी। लॉजिक समझ में आ रहा है? अभी कोड करेंगे बहुत अच्छे समझ में आता है, बट आपको चीजें समझ में आ गई होंगी अब तक मैं कहना क्या चाह रहा हूँ, ठीक है। फटाफट एक बार कोड लिखता हूँ ताकि आपको क्लैरिटी मिल जाए। और बहुत इंपॉर्टेंट है, BST में डिलीशन का कोड इज समथिंग जो इंटरव्यू में बहुत ज्यादा बार पूछा जाता है, और इसमें मतलब कोई डाउट नहीं है, सही में यार, मतलब मैं, मैंने खुद दो तीन बार फेस किया इसको। तो मैंने क्या बोला, मेरे पास एक फंक्शन है, इसका नाम है डिलीट फ्रॉम BST, इसके अंदर एक रूट नोड आई होगी और इसके अंदर लेट से, लेट से कोई वैल्यू दे दी मुझे, जिसके आधार पर मुझे पता लगाना है कि इस नोड को मुझे डिलीट करना है। अजम्पशन ये है कि मुझे वैल्यू मिल जाएगी, ठीक है। तो मैंने क्या बोला, बेस केस, बेस केस बनाते हैं पहले तो। बेस केस में मैंने बोला कि लेट से आपकी रूट ही नल है, इस केस में क्या करोगे, अरे इस केस में तो कुछ कर ही नहीं सकते, रिटर्न कर दो रूट को, पहला केस हो गया। एक और बेस केस बन सकता है कि मान लो आपको डेटा मिल गया जो आप डेटा ढूंढ रहे थे, आपने बोला रूट का जो डेटा है ना वो इज इक्वल टू हो गया वैल्यू के, ओके। तो इसके अंदर मुझे वो पूरा डिलीट का लॉजिक लिखना है। कौन सा डिलीट का लॉजिक, जहाँ पे बोलता हूँ कि जीरो चाइल्ड है, जहाँ पे बोलता हूँ कि वन चाइल्ड है, जहाँ बोलता हूँ कि टू चाइल्ड है, राइट। तो ये पूरा लॉजिक लिखना है। फिर मैंने बोला एल्स if मान लो कि रूट का जो डेटा है वो बड़ा है आपकी वैल्यू से, इस केस में क्या करना है, अगर रूट का डेटा वैल्यू से बड़ा है तो उसका मतलब मुझे छोटी वैल्यू चाहिए थी, छोटी वैल्यू कहाँ मिलती है, लेफ्ट पार्ट में मिलती है हमेशा। तो मैंने क्या बोला कि लेफ्ट पार्ट में चले जाओ, तो मैंने बोला रूट का left is equals to delete from BST, यहाँ मैंने रूट का लेफ्ट पास कर दिया लेफ्ट के लिए कॉल मार दी बेसिकली, राइट, और रिटर्न कर दिया root. Else part, else part की बात करते हैं। अरे दोस्त क्या हो गया, एल्स पार्ट, एल्स मतलब कि आपका जो रूट का डेटा है ना वो छोटा है वैल्यू से, पर आपको कोई बड़ी वैल्यू चाहिए थी, बड़ी वैल्यू कहाँ मिलती है, राइट पार्ट में मिलती है, तो आप राइट पार्ट में चले गए, ठीक है, ऊपर आप लेफ्ट पार्ट में गए थे, ठीक है, तो आपने सेम चीज लिख दी, बस उसको राइट के लिए कॉल कर दिया, कुछ नहीं किया। रूट का right is equals to this, और यहाँ पर रूट के राइट के लिए कॉल कर दिया और रिटर्न कर दिया, डन है, ठीक है। अब फटाफट ये तीन कंडीशन हमने यहाँ पे बना रखी है, जो हमने तीन केस बना रखे हैं, उनको सॉल्व कर लेते हैं। जीरो चाइल्ड केस क्या था कि मैंने बोला कि अगर मान लो कि आपका रूट का लेफ्ट जो है वो भी नल है और आपका जो रूट का राइट है वो भी नल है, तो इस केस में क्या होगा, दोनों नल है, यानी कि कोई कोई चाइल्ड नहीं है। अगर कोई चाइल्ड है ही नहीं तो इसका मतलब कौन सा केस है, इसका मतलब ये वाला केस है जो ऊपर हमने अभी देखा, ये वाला। इसमें मुझे बस जो भी नोड में खड़ा हूँ उसको डिलीट करना है और नल रिटर्न कर देना। तो मैंने क्या बोला कि रूट को फ्री कर दो भाई, ये मेमोरी फ्री कर दो और रिटर्न नल कर दो, डन हो गया केस हैंडल। अब वन चाइल्ड का केस, वन चाइल्ड के केस में दो केस बनते हैं कि वन चाइल्ड जो है वो लेफ्ट चाइल्ड है या फिर वन चाइल्ड जो है वो राइट चाइल्ड है। चलो लेफ्ट चाइल्ड के हिसाब से सोचते हैं पहले। लेफ्ट चाइल्ड के हिसाब से सोचें अगर, तो हमने क्या बोला, हमने क्या बोला, हमने बोला कि इफ रूट का left is not equal to null and and root का right is equals to is equals to null, तो इससे पता लग गया कि इसका लेफ्ट चाइल्ड है, सिर्फ राइट चाइल्ड नहीं है। तो इस केस में क्या कर रहा था, यहाँ पे देख लेते हैं। तो मैंने पहले स्टोर करा लिया node star temp is equals to root का लेफ्ट, फिर मैंने जो भी रूट है उसको डिलीट कर दिया, फ्री कर दी मेमोरी, और फिर मैंने क्या किया, फिर मैंने रिटर्न कर दिया हमारे टेम्प को, राइट, डन है। तो अब मैंने क्या बोला, ये केस हो गया। अब फटाफट राइट चाइल्ड का केस बना दो, इसको एक बार अच्छे से लिख देते हैं। ये मैंने राइट चाइल्ड केस के लिए कॉपी पेस्ट किया। राइट चाइल्ड में क्या होता है, मैंने बोला कि रूट का लेफ्ट जो है वो तो नल है, बट रूट का राइट जो है वो नॉन नल है। इस केस में आप राइट को पहले सेव करा लो, डिलीट कर दो रूट को, टेम्प को रिटर्न करा दो, डन। तो इस प्रकार आपने वन चाइल्ड का केस भी हैंडल कर लिया। अब आते हैं टू चाइल्ड के केस में। टू चाइल्ड का केस क्या कहता है कि मेरे पास दोनों चाइल्ड एग्जिस्ट करते हैं। तो मैंने क्या बोला, मैंने बोला कि इफ रूट का left is not equal to null and and root का right is not equal to null, इस केस में क्या करना है, इस केस में क्या करना है, मेरे पास दो ऑप्शन है भाई। तो पहला ऑप्शन था कि लेफ्ट में से मैक्सिमम वैल्यू निकाल लो, दूसरा ऑप्शन था कि राइट में से मिनिमम वैल्यू निकाल लो, जो आपका मन करे आप वो कर लो। लेट से मैंने बोला कि मुझे मिनिमम वैल्यू निकालनी है, मैंने बोला कि मुझे मिनिमम वैल्यू निकालनी है, तो मैंने क्या बोला, मिनिमम वैल्यू कैसे निकलती है, उसके लिए मैंने एक फंक्शन कॉल कर दिया, उसके लिए मैंने एक फंक्शन कॉल कर दिया जहाँ पे मैंने बोला मिन वैल्यू कहाँ से, मिन वैल्यू कहाँ से निकालनी है, मिन वैल्यू निकलती है हमेशा राइट में से, निकल गई। यहाँ पे आपने उसका डेटा सेव कर लिया, राइट। अब हमने किसके बाद क्या बोला था, इस डेटा को कॉपी करना है आपके रूट नोड के अंदर। तो आपने बोला रूट का डेटा जो है ना उसमें इसको कॉपी कर लो, रूट का डेटा इक्वल्स टू मिनी, कॉपी कर दिया, ये काम भी हो गया। अब मुझे क्या करना है, दो स्टेप हो चुके हैं। पहला स्टेप आपने क्या कर दिया, पहला स्टेप आपने राइट में से मिनिमम एलिमेंट निकाल लिया, ठीक है, सिक्सटी पता लग गया, सिक्सटी, ये पहला स्टेप कर दिया, आपने रख लिया किसी एक मिनी नाम के वेरिएबल में, ठीक है। फिर आपने क्या किया, यहाँ स्टार्टिंग फिफ्टी लिखा हो तो उसको रिप्लेस कर दिया और वहां पे सिक्सटी डाल दिया, बहुत बढ़िया। अब मुझे इस सिक्सटी को हटाना है, डिलीट करना है। तो बेसिकली मैंने क्या बोला कि दोस्त बहुत आसान गेम है, डिलीट कर दो, बेसिकली डिलीट कर दो, रूट राइट, राइट में डिलीट होगा ना, हमें पता है हमने मिनिमम वैल्यू निकाली है और वो राइट में से निकाली है, तो डिलीशन भी राइट से होगा। तो रूट का right is equal to delete कर दो, डिलीट फ्रॉम BST, और यहाँ पे आपने रूट का राइट पास कर दिया, और वैल्यू कौन सी पास करनी है, वैल्यू जो आपने कॉपी करी थी वो पास करनी है, कर दिया और रिटर्न कर दिया रूट, डन। इस प्रकार आपने इस कोड को खत्म कर दिया, राइट। सारी गेम जो थी इस कोड में इस टू चाइल्ड वाले केस को समझने की होती है। ये केस दोबारा मैं आपको समझाऊंगा ताकि आपको और क्लैरिटी मिले, तो समझते हैं। अच्छे से ट्री बनाता हूँ एक, उसके बाद से समझ में आएगा। तो लेट्स से कि ये मेरा एक ट्री है, इसमें फटाफट मैं वैल्यूज डाल देता हूँ। वैल्यूज क्या क्या होने वाली है, मैंने बोला कि लेट्स से यहाँ पर आपका सत्तर है, यहाँ पर आपका ये साठ आ गया, और यहाँ पर आपका ये पचास आ गया, ठीक है। फिर यहाँ पर लेट्स से आपका सिक्सटी फाइव आ गया, यहाँ पर लेट्स से आपका सिक्सटी फोर आ गया, यहाँ पे आपका सिक्सटी सेवन आ गया, सिक्सटी नाइन आ गया, और ये नाइन्टी हो गया लेट्स से। ये आपकी रूट नोड है, ठीक है। तो मैंने क्या बोला, सारे केस समझते हैं। पहले जीरो चाइल्ड वाला केस समझते हैं। जीरो चाइल्ड मतलब कि लीफ नोड है, लेट्स से मुझे इसको डिलीट करना है। तो अगर इसको डिलीट करना सबसे आसान है ना यार, सिंपल, कुछ भी नहीं, इसकी मेमोरी फ्री कराओ और यहाँ पे नल लगा दो, सिंपल, कि अब यहाँ पर सिक्सटी सेवन के बाद सिर्फ एक नल लगा होगा। मेमोरी फ्री कराई यानी कि डिलीट, डिलीट किया, ये देखो यहाँ पर डिलीट किया और आपने नल लगा दिया, रिटर्न कर दिया नल, डन, खत्म। ये वाला केस समझ में आ गया, ठीक है। अब वन चाइल्ड वाला केस देखते हैं। वन चाइल्ड कहाँ है, one child, one child, one child, let's say यहाँ पे एक और नोड बनी पड़ी है, इसका नाम है फोर्टी। तो मुझे क्या दिख रहा है कि ठीक है, यहाँ पर एक वन चाइल्ड वाला केस है कि फिफ्टी को लेट से मुझे अगर डिलीट करना होता तो फिफ्टी के पास सिंगल एक चाइल्ड पड़ा हुआ है, ठीक है। इसको थोड़ा और आपको कॉम्प्लिकेट करने के लिए समझ में आ जाए, मैंने क्या बोला फोर्टी के नीचे भी चीज़ें पड़ी हुई हैं, थर्टी और फोर्टी फाइव लो। तो अभी भी ध्यान से देखो फिफ्टी के नीचे तो अभी भी एक ही चाइल्ड है ना यार, वो ये जो बड़े हैं वो तो फोर्टी के नीचे बड़े हैं, बट फिफ्टी का तो एक ही चाइल्ड है, राइट वाला तो नल है और लेफ्ट वाला जो है नॉन नल है। तो इस केस में क्या करता हूँ, इस केस में फिफ्टी को तो मैं हटा देता हूँ, फ्री करा देता हूँ, और ये वाला जो लिंक है ना यार उसको डायरेक्टली यहाँ पॉइंट करवा दिया, खत्म। समझ रहे हो? तो ऐसी भूल जाएंगे ऐसी कोई चीज़ एग्जिस्ट भी करती थी, सिंपल, ऐसा ट्री हो गया। तो वही हमने किया। हमने क्या किया, जो भी पार्ट नॉन नल है उसको सेव करा लिया और जो रूट है उसको डिलीट कर दिया और हमने नॉन नल पार्ट को वापस भेज दिया, ठीक है। तो इस प्रकार ये अंडरस्टैंडिंग आपको आ गई होगी वन चाइल्ड की। अब बात करते हैं टू नोड की।
अब बात करते हैं टू नोड की। लेट से कि हम इस वाले केस की बात कर रहे हैं, हम बात कर रहे हैं लेट से हमें सिक्सटी डिलीट करना है। हमने बोला कि टू चाइल्ड वाले केस की बात कर लेते हैं। टू चाइल्ड, मुझे मान लो सिक्सटी डिलीट करना है इस केस में, तो मैं सिक्सटी तक पहुंच गया। उसने मुझे बोला कि इसका लेफ्ट भी नॉन नल है, इसका राइट भी नॉन नल है, अब क्या करूं? मैंने बोला दो ऑप्शन है यार, तो लेफ्ट में से मैक्सिमम वैल्यू निकाल लाओ या राइट में से मिनिमम वैल्यू निकाल लाओ। हमने जो कोड लिखा है उसमें राइट में से मिनिमम वैल्यू निकाल के लाते हैं। तो हमने क्या किया, सिक्सटी के राइट में से, राइट जब बोलता हूँ उसका मतलब है कि राइट सब ट्री में से हमने मिनिमम वैल्यू निकाल ली। मिनिमम वैल्यू कैसे निकालते थे? तो जब मुझे मिनिमम वैल्यू निकालनी होती है मैं क्या करता हूँ, मैं simple left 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 करता हुआ आता हूँ। तो मैं यहाँ से शुरू कर दिया और मैं लेफ्ट लेफ्ट करता हुआ आ रहा हूँ, अरे यहाँ तो नल मिल गया। तो इन शॉर्ट मेरा मिनिमम वैल्यू क्या आ गई, सिक्सटी फोर आ गई। मिनिमम वैल्यू सिक्सटी फोर आ गई। बहुत बढ़िया, ये मेरा पहला स्टेप था। सेकंड स्टेप क्या करता था मैं, कॉपी करता था। कॉपी मान लो या रिप्लेस मान लो, जो आपका मन करे। तो मैंने सिक्सटी को यहाँ से हटाया, क्या सिक्सटी तो नहीं है, सिक्सटी की जगह यहाँ पे मुझे जो मिनिमम वैल्यू आई सिक्सटी फोर वो रखना है। बहुत बढ़िया, सेकंड स्टेप हो गया। थर्ड स्टेप, अब आपको डिलीट करना है मिनी वाली नोड को। मिनी वाली नोड को, मिनी वाली नोड कौन सी है, यही तो नोड है, मिनी वाली नोड स्टार्टिंग में निकाली थी। तो अब मैंने क्या किया, मैंने डिलीट की कॉल मार दी इस राइट वाले सब ट्री के अंदर। इस राइट वाले सब ट्री के अंदर मैं डिलीट की कॉल मार दी, डिलीट की कॉल मार दी मैंने रूट के राइट में, रूट के राइट में। और किसको डिलीट करना है, मिनी को डिलीट करना है। तो आपने मिनी को डिलीट कर दिया। वैसे रिकर्जन संभाल लेगा, पर फिर भी यहाँ तक दिखाता हूँ कि लेट्स आप यहाँ तक पहुंच गए। यहाँ पहुंच के आप दोबारा देखो तो आपका जीरो चाइल्ड केस मिल गया। जीरो चाइल्ड केस में क्या होता था कि आप सिंपल है नल लगा देते हो इसकी मेमोरी फ्री कराने के बाद। वो रिकर्सिवली गया, बट आपको ये समझ में आ गया होगा मैं क्या कहना चाह रहा हूँ कि हमने पहले मिनिमम वैल्यू निकाली राइट पार्ट में से, उसको हमने कॉपी कर दिया, इस नोड को डिलीट करना चाहते हैं, और फिर उसको हम डिलीट करने चल पड़े। ये हमारे स्टेप्स है, राइट। तो इस प्रकार हम डिलीट कर सकते हैं। लेट्स से लेट्स से मैं दोबारा पुराने वाले एग्जाम्पल पे आता हूँ जो हमने यहाँ पे ट्री बनाया था ऊपर, इसके अंदर डिलीशन करेंगे अभी हम, ठीक है। तो एक बार ना कोड को चला के देखते हैं, एक बार कोड को चला के देखते हैं कि चीज़ें सही चल रही हैं कि नहीं चल रही हैं। तो मैंने क्या बोला, मैंने क्या बोला कि root is equals to delete from BST, यहाँ रूट पास कर दिया। कौन सी वाला डिलीट करना चाहते हो? मैंने बोला लेट से मैं सबसे पहले तीस डिलीट करना चाहता हूँ, मैं चाहता हूँ तीस ना हो, तो मैंने थर्टी लिख दिया, ठीक है। और उसके बाद ये चीज़ें दोबारा चला देता हूँ एक बार, ठीक है। तो मेरा जो डिलीशन है वो यहाँ पे है, लाइन नंबर टू वन थ्री पे, ठीक है। तो ये इनपुट फटाफट कॉपी कर लेते हैं। और मेरा दिमाग क्या कहता है, मेरा दिमाग ये कहता है कि जब मैं थर्टी को डिलीट कर दूंगा तो बस ये नोड यहाँ से हट जाएगी और ट्री ऐसे एग्जिस्ट करेगा। समझ में आई? तो एक बार चला के देखेंगे, ठीक है। इसको रन करते हैं। मैंने रन किया, डेटा मांगा और मैंने यहाँ पे डेटा डाल दिया, एंटर मारा, ठीक है। तो मुझे क्या समझ में आया, ट्री पहले प्रिंट का हो रहा है, पहले चेक करता है ट्री साइज से प्रिंट हो रहा है कि नहीं। तो फाइव ट्वेंटी सेवेंटी
Five twenty seventy, ten thirty ninety, ten thirty ninety और one one ten, one one zero, ठीक है। तो ये बिल्कुल सही प्रिंट हो रहा है। अब जब मैंने यहाँ पर लाइन नंबर टू वन थ्री पे डिलीट कर दिया थर्टी को, तो यहाँ से थर्टी हटना चाहिए और सिर्फ टेन नाइन्टी आना चाहिए। तो इसने बोला five twenty seventy ten ninety one one ten, ठीक है, ढंग से प्रिंट हो रहा है। बट इन ऑर्डर की अगर बात करें तो इन ऑर्डर कैसे प्रिंट होगा कि देखो सबसे पहले आप यहाँ पे थे, फिर आप यहाँ पे आए, फिर आप यहाँ पे आए, टेन प्रिंट कर दिया, पहले टेन आना चाहिए, मतलब बेसिकली सॉर्टेड ऑर्डर में आना चाहिए। तो आपने बोला ten twenty fifty seventy ninety one one zero, ठीक है। तो हमारा डिलीशन भी सही काम कर रहा है। अब हमने जीरो चाइल्ड वाला केस हैंडल कर लिया। लेट्स से मुझे कुछ ऐसा डिलीट करना होता जिसका सिंगल चाइल्ड है, तो अगर ध्यान से देखो तो नाइन्टी का सिंगल चाइल्ड है जो कि है वन वन जीरो। तो लेट्स से मैं नाइन्टी को डिलीट करना चाहता हूँ, मैंने इसको चला दिया एक बार, तो ध्यान से देखो नाइन्टी को जब मैं डिलीट करता हूँ पहले लेवल ट्रैवर्सल ऐसा आता है और बाद में मैंने नाइन्टी को डिलीट किया तो ऐसा हो गया। तो बेसिकली हुआ क्या है समझते हैं। हमने क्या बोला कि नाइन्टी का तो एक चाइल्ड है, तो ये नाइन्टी को यहाँ से हटा दो और इसको यहाँ भेज दो। इन शॉर्ट ये पूरा हट के यहाँ पर वन वन जीरो बन गया। और आप Level Traversal देखो five fifty twenty seventy ten thirty one one zero, तो इस प्रकार Level Order Traversal आ रहा है। और आप ध्यान से देखो Inorder Traversal भी सॉर्टेड आ रहा है, तो ठीक है, बहुत अच्छा कोड लिखा है, सही चल रहा है, अभी तक तो सही चल रहा है। अब हमें समझना है टू चाइल्ड वाला केस, और समझना है टू चाइल्ड वाला केस। टू चाइल्ड किसके हैं भाई, ट्वेंटी के दो चाइल्ड हैं, या फिर वो छोड़ो फिफ्टी जो कि स्टार्टिंग में, इसको मैं डिलीट करना चाहता हूँ। अब इसको डिलीट करके देखते हैं, पहले समझते हैं क्या होने वाला है, फिर वेरीफाई करेंगे एक बार, नहीं तो आंसर आने के बाद वेरीफाई करना तो मजाक होता है, बेवकूफ बनाना होता है ना। तो चलो, तो हमने क्या बोला, फिफ्टी को मैं डिलीट करना चाहता हूँ। अगर मैं फिफ्टी को डिलीट करना चाहता हूँ तो फिफ्टी के दो चाइल्ड है, पहला और दूसरा। बेसिकली आपको देख दिया दो चाइल्ड है। इसमें क्या करते हैं, हमने राइट सब ट्री में से मिनिमम वैल्यू निकाल के लानी है। तो ये आपका राइट सब ट्री है, आपने यहाँ से लेफ्ट जाना स्टार्ट करना है, लेफ्ट में कुछ मिला ही नहीं तो आपकी सेवेंटी ही मिनिमम वैल्यू हो गई। इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब ये हुआ कि फिफ्टी की जगह यहाँ पर मैं सेवेंटी डाल दूंगा और अब मैं सेवेंटी को डिलीट करने चल पड़ा। जब सेवेंटी को डिलीट करने आया, सेवेंटी के कितने चाइल्ड है, सेवेंटी का यहाँ तो नल पड़ा हुआ है और यहाँ एक चाइल्ड है, सिंगल चाइल्ड है। इस केस में क्या करते थे, सेवेंटी को यहाँ से हटाते थे और नाइन्टी को ऊपर भेज देंगे। तो ऊपर जब भेज देंगे तो यहाँ पूरा केस क्या बन जाएगा कि यहाँ पर तो नाइन्टी आ गया और यहाँ वन वन जीरो बन गया, ठीक है। तो आपका आंसर आएगा seventy twenty ninety ten thirty one one zero, ठीक है। चला के देख लेते हैं एक बार, आ गया seventy twenty ninety ten thirty one one zero. ऐसे ही चार पांच एग्जाम्पल्स आप खुद ड्राई रन करने हैं। जब खुद ड्राई रन करोगे तो चीजें और ज्यादा क्लियर होंगी। मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप यहाँ पर सी आउट स्टेटमेंट डाल दो बहुत सारी, ठीक है, ताकि आपको पता लग जाए कि हर स्टेप में क्या रिकर्जन किस प्रकार काम कर रहा है। बेसिकली मैं चाहता हूँ कि आप इसका रिकर्सिव ट्री एक बार बना के देखें किस प्रकार डिलीशन हो रहा है हर केस के लिए ड्राई रन करते हुए। तो चीज़ बहुत ज़्यादा आसान थी, जानबूझ के मैंने टाइम लेके आपको समझाया ताकि आपको क्लैरिटी ज़्यादा मिल जाए। वर्स्ट केस कॉम्प्लेक्सिटी और एवरेज केस कॉम्प्लेक्सिटी क्या होने वाली है इस केस के अंदर। तो मैंने क्या बोला, डिलीशन के लिए डिलीशन के लिए हमें क्या करना पड़ता है, अगेन मेरी एवरेज केस में बोल दूंगा कि मेरी एवरेज केस टाइम कॉम्प्लेक्सिटी क्या ऑफ एच है, और वर्स्ट केस क्या है, अगर स्क्यूड Binary Tree हुआ तो ऑफ एन आ जाएगी, ऑफ एन आ जाएगी, राइट। ये बात समझ में आ रही है? तो मेरे को समझ में आ रही है चीज़ें कि आप डिलीशन कैसे करते हैं मुझे आ गया, Insertion कैसे करते हैं मुझे आ गया, सर्च कैसे करते हैं मुझे आ गया, मिनिमम वैल्यू कैसे निकालते हैं, मैक्सिमम वैल्यू कैसे निकालते हैं, सब कर लिया। दो चीज़ें हमने आपको होमवर्क में दी कि in order predecessor, in order successor, ये चीज़ भी ढूंढ के लाओ या पढ़ो खुद एक बार कैसे निकालते हैं, बहुत आसान है, कुछ ज़्यादा मुश्किल नहीं है, सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी आपको पढ़ने के बाद। तो ठीक है, BST आज के टाइम पे मुझसे कोई पूछे तो मुझे पता है भाई इसमें कैसे सॉल्व करते हैं। और BST एक ऐसा टॉपिक है जहाँ पर बहुत ज़्यादा Interview Questions पूछे जाते हैं। सबसे पहला तो ये डिलीशन वाला कोड बहुत ज़्यादा पूछा जाता है, डिलीट कैसे करते हैं, कोड लिख दो, लिख दो, मेरे से पूछा हुआ है अमेजॉन इंटरव्यू के अंदर, ठीक है। एक और क्वेश्चन बनता है कि BST के आगे और क्वेश्चन सॉल्व करने वाले हैं, बट मैं बता रहा हूँ फिर भी आपको कि और भी क्वेश्चन बनते हैं, जैसे BST के सारे लीफ नोड को आप एक लिंक लिस्ट में कन्वर्ट कर दो या फिर एक सॉर्टेड लिंक लिस्ट बना दो। तो बहुत तरीके हैं, बहुत सारे क्वेश्चन हैं, सब कुछ करेंगे, टेंशन मत लो। अभी थोड़ा सा हमने ब्रेक लिया था अच्छे से माइंड को फ्रेश करने के लिए, अब ठीक है, अब कंटिन्यू करते हैं, दोबारा कंसिस्टेंट होते हैं और ख़त्म करने की तरफ चलते हैं सीरीज़ को। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। और कमेंट सेक्शन में बता के जाना चीज़ें कैसी चल रही हैं, मज़ा आया कि नहीं आया। और ठीक है, चाहे दिल्ली हो चाहे बैंगलोर, वीडियो हम बनाते हैं, ठीक है। इस वीडियो में इतना ही, मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।